चलिए दोस्तों, अब हम हमारी सबसे पहली रीडिंग से स्टार्ट करें and it is related to time value of money. दोस्तों टाइम वैल्यू ऑफ मनी एक ऐसा बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपने छठी, सातवीं, सिक्स्थ, सेवन्थ में ही पहली बार पढ़ लिया होगा, जिसमें आपने future value, principal, number of years, rate of interest, ये सारी चीजों से आपने प्ले किया होगा right in the standard seventh, I think seventh में रहता है ये सारी चीजें, राइट। फिर इसके बाद अगर आपने सीए परस्यू करा है तो सीए में तो ये सारी चीजें रहती है, बीकॉम कराओ, BBA कराओ, MBA कराओ, ये सारी चीजें रहती है, राइट। यहाँ पर हम दो चीजों पर फोकस करेंगे। सबसे पहला तो दोस्तों हम यहाँ पर फाइनेंशियल कैलकुलेटर पर आखिर टाइम वैल्यू ऑफ मनी को किस तरीके से किया जाए वो सीखेंगे, पहली चीज। दूसरा चीज, टाइम वैल्यू ऑफ मनी के अंदर बेसिकली कैसे फ्यूचर की तरफ वैल्यू फ्लो होती है, कैसे प्रेजेंट की तरफ वैल्यू फ्लो होती है, क्या होता है अगर कंपाउंडिंग फ्रिक्वेंसी चेंज होती है, एन्युइटीज अगर एट द एंड है, एन्युइटीज अगर एट द बिगिनिंग है, इन सारी कॉम्प्लेक्सिटीज को हम हैंडल करेंगे, राइट। तो I am very sure कि 50, 60, 70% नॉलेज ऑलरेडी आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी का <coughs> होगा, बट हम यहाँ पर ऐसे ही पढ़ें जैसे कि we are no voice और हमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी के बारे में कुछ खास ज्यादा पता नहीं है। ओके, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम, अच्छा time value of money basically आप जानते हो ना why there is a time value of money. Suppose करो कि मेरे पास अभी एक दो हजार रुपए का पिंक कलर का नोट है, टू थाउजेंड रुपीज का नोट है, राइट। और ये दो हजार रुपए का नोट मैं आप लोगों को देना चाहता हूं, टू थाउजेंड, आप जो बैठे हो आप में से मैं किसी एक को टू थाउजेंड रुपीज का नोट देना चाहता हूं। क्या पसंद करेंगे आप? मैं आपको ये टू थाउजेंड रुपीज का नोट आज दे दूं, या फिर मेरे पास एक और ऑप्शन है कि आज से एक साल बाद दे दूंगा जब आप CFA level 2 में होंगे, तो आप क्या प्रेफर कर रहे हैं? आज इस टू थाउजेंड रुपीज के नोट को मुझसे लेना पसंद करेंगे या आज से एक साल बाद? आज। आखिर ऐसा क्यों, क्या वजह है इसके पीछे? आपने आंसर दिया इन्फ्लेशन, आपने दिया इंटरेस्ट, हाँ दोनों ही करेक्ट आंसर है। सपोज करो कि अगर मैं टू थाउजेंड रुपीज आज ही आपको दे दूं, राइट, और आप ये ले जाकर कुछ भी मत करो, सीधे जाकर बस बैंक में इसकी एफडी कर दो फॉर वन ईयर, तो बैंक की एफडी का ही इंटरेस्ट होता है सपोज सिक्स परसेंट, तो ये टू थाउजेंड रुपीज पर सिक्स परसेंट यानी वन ट्वेंटी रुपीज का इंटरेस्ट आपको मिल जाएगा। और at the end of the one year this two thousand rupees note will turn into two one two zero rupees, right. Okay, चलो मैं एक काम कर रहा हूं, यहां पर एक स्टैंड चेंज कर रहा हूं। सपोज करो इंडिया में इकोनॉमी में या ऑल ओवर द वर्ल्ड मान लो rate of interest is equal to zero percent. Rate of interest कितना कर दिया? जीरो परसेंट। यानी आप इस टू थाउजेंड रुपीज के नोट को कहीं पर भी ले जाओगे, जमा करोगे, आपको एक साल बाद वापस से कितने मिलेंगे? टू थाउजेंड रुपीज ही मिलेंगे। Now I am asking the same question again to you, would you prefer taking this two thousand rupees note today from me और after one year? Still today. Why? The another answer is because of inflation. जो चीजें आज आप टू थाउजेंड रुपीज में अफोर्ड कर सकते हो, उससे कम चीजें आप अफोर्ड कर पाएंगे after 1 year, right? So time value of money के पीछे दो रीजंस तो आपने मुझे बता दिए sir, because there is, uh, something called as interest rate and there is something called as inflation rate, and that's why there is a time value of money and we prefer present consumption of money. Okay, let me change the assumption. पूरी दुनिया में interest rate is equal to 0%, पूरी दुनिया में inflation rate is equal to 0%। यानी कि इस 2000 रुपए को कहीं जमा करोगे, एक साल बाद भी 2000 रुपए ही मिलेंगे। इन्फ्लेशन भी 0% है, 2000 रुपीज से आज जो आप चीजें खरीद सकते हो एग्जैक्ट वही क्वांटिटी आप आफ्टर 1 ईयर भी खरीद पाएंगे। Now I am again giving you two options. ये 2000 रुपीज आप मुझसे आज लेना पसंद करोगे या आप बोलोगे चलो एक साल बाद भी ले लेंगे, क्या फर्क पड़ता है। अभी भी आप देखा क्या सही जवाब दिया बंदे ने, मैं तो फिर भी आज ही लूंगा। अब क्या कारण रहा? भरोसा, भरोसा, अपॉर्चुनिटीज, रिस्क। यानी कि यहां पर दो तीन जवाब आ गए सर, फिर भी हम आज ही पसंद करेंगे कि हमें 2000 रुपीज आज मिल जाए। उसके पीछे रीजन आपने दो तीन रीजन दिए। सबसे पहला तो ये कि चलो ठीक है, ब्याज कुछ नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट कुछ नहीं मिलेगा, इन्फ्लेशन कुछ भी नहीं है, बट इस 2000 रुपीज को मैं कहीं पर बिजनेस में लगाकर उससे कुछ रिटर्न में जनरेट कर सकता हूं। या फिर सर इस 2000 रुपीज को चलो मैं कोई बिजनेस भी नहीं करने वाला, चलो मान लो आपके पास कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी नहीं है, तो भी आप यही पसंद करोगे कि ये 2000 रुपीज आपको कब मिल जाए? आज। Why? Because there is an element of risk, there is an element of risk. Sir आज आप अभी हमारी आंखों के सामने खड़े हैं, अभी हम आपको देख रहे हैं, तो अभी हम बोलेंगे तो हमें 2000 रुपीज मिल जाएंगे। आज से एक साल बाद हम कहाँ हो, आप कहाँ हो, हाँ मतलब आप तो मुझे पहचान ही जाएंगे क्योंकि आपको लेने 2000 रुपए। आप शायद हमें ना पहचाने कि भाई कौन से 2000 रुपए कब बात हुई थी, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा, कब मैंने ऐसा बोला था, राइट? वीडियो रिकॉर्डिंग भी मैंने डिलीट कर दी। तो there is an element of risk, और जिसकी वजह से आप बोलते हो कि सर एक काम कीजिए, 2000 रुपीज की जगह आज 1900 दे दीजिए, पर कब दे दीजिए? आज। Is that clear? So now you know what are the various reasons behind time value of money, interest rate, inflation, investment opportunities, risk and so on. ये बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से हमेशा present consumption of money is preferred over future consumption of money, right? दोस्तों इसी बैकग्राउंड के साथ अब हम यहाँ पर कुछ कॉन्सेप्ट्स डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहला है कंपाउंड इंटरेस्ट। मुझे बताने की जरूरत नहीं है what is compound interest. Compound interest में हमें प्रिंसिपल पर तो इंटरेस्ट मिलता ही मिलता है, लेकिन फर्स्ट पीरियड के बाद से हमें प्रिंसिपल पर तो इंटरेस्ट तब भी मिलता है, लेकिन जो फर्स्ट पीरियड का इंटरेस्ट है उस पर फिर से अगेन इंटरेस्ट मिलता है। That's the feature of compound interest. और दुनिया में 99% जगह पर कंपाउंड इंटरेस्ट ही चलता है। कुछ कुछ ऐसी जगह हैं आज भी, जैसे कि जब आप सीएफए में आगे बढ़ेंगे तो स्वैप कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, वहां पर कहीं कहीं पर सिंपल इंटरेस्ट होता है, राइट। दोस्तों दो टर्मिनोलॉजीज है जो आपको क्लियर होनी चाहिए, एक है फ्यूचर वैल्यू और दूसरी है प्रेजेंट वैल्यू, राइट। मुझे लगता है दोस्तों फ्यूचर वैल्यू और प्रेजेंट वैल्यू के कॉन्सेप्ट से आप एक बार आप वाकिफ हैं, लेकिन फिर भी मैं मेरी जिम्मेदारी पूरी करता हूं। सपोज करें कि यहां पर हमने एक टाइमलाइन बनाई है और यहां पर दिस इज जीरोथ ईयर। एक बात हमेशा ध्यान रखना, जो आज है, आज जिस वक्त आप ये मुझसे लेक्चर पढ़ रहे हो, आज का दिन, it is called as today, और इसको किससे डिनोट करते हैं? जीरो से डिनोट करते हैं। This is zeroth time period, right. आज से ठीक एक साल बाद is 1 year, 2 year, 3 years and then 4 years. Okay, suppose करें कि आपके पास कुछ अमाउंट आज अवेलेबल है, कुछ डॉलर्स हैं आपके पास आज, and you want to know कि आखिर इनकी क्या वैल्यू होगी at the end of fourth year, which means कि आपको इस डॉलर को कहां ले जाना पड़ेगा, यहां पर फोर्थ ईयर में ले जाना पड़ेगा। और फोर्थ ईयर में ले जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा या फिर इसमें इंटरेस्ट प्लस करना पड़ेगा? इसमें इंटरेस्ट प्लस करना पड़ेगा। इंटरेस्ट एडिशन की प्रोसेस को हम कहते हैं compounding. Is that clear? Okay. इसी के अगेंस्ट सपोज करें कि आपको किसी ने प्रॉमिस किया है कि वो आपको फोर्थ ईयर पर कुछ डॉलर्स देंगे, लेकिन आपका कहना है कि मुझे तो मनी की रिक्वायरमेंट कब है, आज है। तो आप एक काम कीजिए, उतने सारे रुपए मत दीजिए जितने आप यहाँ देने वाले हैं। सपोज आप यहाँ फाइव थाउजेंड डॉलर्स देने वाले हैं, एक काम कीजिए आज दे दीजिए, मुझे आज डॉलर्स की जरूरत है, कुछ कम दे दीजिए भले ही, राइट। तो अब दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, उस फ्यूचर के अमाउंट को जो वहां रखा हुआ है उसे हमें पुल करना पड़ेगा। मतलब इसको क्या कहते हैं, हमें पुल करना पड़ेगा, राइट। तो फ्यूचर के अमाउंट को जब हम यहाँ पर पुल करेंगे यहाँ पर, तो आप मुझे बताइए जो आंसर आएगा वो फाइव थाउजेंड डॉलर्स आएगा, उससे ज्यादा आएगा या उससे पक्का कम आएगा? उससे पक्का काम आएगा। तो इसमें से इंटरेस्ट हटाकर आज की कीमत निकालने की प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिस्काउंटिंग कहते हैं, राइट। दोस्तों दो तरह के फाइनेंशियल कैलकुलेटर, मैं यहां पर आपको फाइनेंशियल कैलकुलेटर का इंट्रोडक्शन दे देता हूं। फाइनेंशियल कैलकुलेटर दो तरह के एग्जाम में अलाउड होते हैं, एक होता है T I B A two plus और एक होता है H P twelve C. Normally हम T I B A twelve plus को ज्यादा प्रेफर करते हैं। इसमें एक और ऑप्शन आता है प्रोफेशनल वाला, जिसमें सिर्फ एक एक बटन एक्स्ट्रा रहता है, हालांकि उसकी कोई जरूरत पड़ती नहीं आखिरी तक, लेवल 3 तक, तो हमारा सारा का सारा काम इससे हो जाएगा, राइट। तो अगर आपके पास है बहुत बढ़िया, नहीं है तो आप इस T I B A two plus calculator को ऑर्डर कर दीजिए, ऑनलाइन ये मिल जाएगा रफली 3000 से 3500 के आसपास, एनीवेयर जितने में भी आपको मिले, राइट। अब जितने भी मैं आगे आपको प्रोसेसेस बताऊंगा, स्टेप्स बताऊंगा, वो मैं आपको T I B A two plus calculator पर बताऊंगा, राइट। दोस्तों अब आई होप कि ये जब आप रीडिंग कर रहे हैं तब आपके सामने, तब आपके पास ये फाइनेंशियल कैलकुलेटर अवेलेबल है। ओके, तो मैं आपको इस फाइनेंशियल कैलकुलेटर का दोस्तों थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूं।
हम्म, कुछ इस तरीके का दिखेगा दोस्तों आपका T I B A two plus financial calculator, है ना। इसके बटन्स का मैं थोड़ा सा आपको पहले इंट्रोडक्शन दे देता हूं और फिर उसके बाद हम इसको ऑपरेट करना सीखेंगे, राइट। ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ऑन ऑफ बटन है, जब आप कैलकुलेशन कर रहे हो तो गलती से इसे प्रेस ना करें, ओके। इसके बाद दोस्तों हमारे कैलकुलेटर में, नॉर्मल कैलकुलेटर में भी सीई का बटन होता है। ये वही जो प्रेजेंट कैलकुलेशन आप कर रहे हैं और उसे अगर आपको जीरो पर वापस लाना हो तो उसके लिए हम इसको यूज करते हैं, राइट। इन बटन से आप अच्छी तरह वाकिफ हैं, इसमें मुझे कुछ समझाने की जरूरत नहीं है। ये है यहाँ पर प्लस और माइनस का बटन, यानी अगर सपोज करें आपको माइनस फाइव रुपीज लिखना है तो आप फाइव रुपीज का फाइव का बटन प्रेस करने के बाद प्लस और माइनस का बटन दबा देंगे, राइट। ये बटन मुझे आपको समझाने की जरूरत नहीं, ये समझाने की जरूरत नहीं, ये समझाने की जरूरत नहीं है, राइट, ओके। मेनली जो हमारे काम आने वाले हैं बटन अभी इस पर्टिकुलर रीडिंग में, वो ये बटन्स हमारे काम में आने वाले, तो हमारा फोकस मेनली इन बटन्स पर रहेगा। Is that clear? ठीक है, ओके। दोस्तों यहाँ पर एफवी का फुल फॉर्म होता है फ्यूचर वैल्यू, यानी अगर हमें फ्यूचर वैल्यू कंप्यूट करनी होगी तो हम डेटा डालेंगे और फ्यूचर वैल्यू का बटन प्रेस करेंगे, हमें फ्यूचर वैल्यू मिल जाएगी। पीवी का मतलब होता है प्रेजेंट वैल्यू, यानी अगर हम डेटा डालेंगे और मनी की हम प्रेजेंट वैल्यू निकालना चाहते हैं, इस बटन को हम प्रेस करेंगे। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ ईयर्स या फिर नंबर ऑफ पीरियड्स। जैसे कि जो मैंने आपको वहां पर टाइमलाइन बनाकर दिया था, इसमें नंबर ऑफ पीरियड्स कितने होंगे, देयर आर फोर पीरियड्स, राइट। तो यहाँ पर एन इज इक्वल टू हो जाएगा फोर, है ना। यहाँ पर आई बाय वाई का बटन है, जिसको, जिसमें आप वाई को इग्नोर करें या आप इसको ऐसा समझे इट इज इंटरेस्ट और yield, it is interest rate और यील्ड, है ना। इसका एक्चुअली मतलब होता है interest rate per year, but आप इसको इंटरेस्ट ऑब्लिक यील्ड समझेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। सो, ये होता है इंटरेस्ट रेट पुट करने का बटन। सपोज करें आपको टेन परसेंट की इंटरेस्ट रेट पुट करनी है ना, अभी आपको बटन कुछ भी प्रेस नहीं करना है। अगर आपको टेन परसेंट की इंटरेस्ट रेट पुट करनी है तो हम सिंपल वन का बटन प्रेस करते हैं, जीरो का बटन प्रेस करते हैं और फिर हम आई बाय वाई का बटन प्रेस कर देते हैं, तो टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट पहुंच जाती। नॉर्मल कैलकुलेटर में, नॉर्मल ऑर्डिनरी कैलकुलेटर में टेन परसेंट को हम टेन नहीं लिखते, हम पॉइंट वन जीरो लिखते हैं। लेकिन फाइनेंशियल कैलकुलेटर में टेन परसेंट को टेन ही लिखा जाता है, पॉइंट वन जीरो लिखने की जरूरत नहीं। मतलब यहां पर जो डेटा आता है वो परसेंटेज में वो खुद समझ जाता है कि ये जो आप टेन लिख रहे हो it is ten percent. Is that clear? Okay, तो आपको पॉइंट वन जीरो लिखने की जरूरत नहीं, अगर टेन परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो टेन लिखा और आई बाय वाई का बटन प्रेस कर दिया। ओके, यहां पर एक और बटन है विच इज पीएमटी। यहां पर पीएमटी का फुल फॉर्म होता है पेमेंट, राइट। सपोज करें कि आप पेमेंट एक बार नहीं, एक से ज्यादा बार दे रहे हैं। सपोज आप फाइव थाउजेंड रुपीज दे रहे हैं, दे रहे हैं और कुछ ज्यादा बार दे रहे हैं, सपोज टेन टाइम्स दे रहे हैं, तो फिर वो फाइव थाउजेंड रुपीज आप पीएमटी के बटन में डालेंगे, यानी कि आप क्या करेंगे, five triple zero and then you will press PMT button. तो ये समझ जाएगा कि फाइव थाउजेंड का पेमेंट कैसा है, रेकरिंग है, बार बार है। अब जब आप एन, एन की वैल्यू जितनी डालेंगे वो समझ जाएगा इतनी बार ये पेमेंट, ठीक है। तो अगर एक सिंगल सम है, जैसे कि आज ही एक मुश्त कुछ पैसा है, तो सिंगल अमाउंट के लिए क्या यूज करते हैं, प्रेजेंट वैल्यू। अगर फ्यूचर में कोई सिंगल अमाउंट मिलने वाला है तो क्या यूज करते हैं, फ्यूचर वैल्यू। लेकिन अगर कोई recurring amount during the period बार बार मिल रहा है तो हम क्या यूज करते हैं, पेमेंट, राइट। तो ये फाइव बटन्स आई होप आपको क्लियर है, है ना। ओके, इस बटन का अभी कहीं पर यूज आएगा, बाद में देखेंगे। ये सीपीटी का फुल फॉर्म होता है कंप्यूट, यानी जो भी आपको कंप्यूट करना हो, राइट, तो आपको पहले कंप्यूट का बटन प्रेस करना रहता है। इससे कैलकुलेटर बिल्कुल सावधान कि लाओ बताओ मालिक क्या कंप्यूट करना है, और फिर आप बता देना मुझे कि फ्यूचर वैल्यू कंप्यूट करनी है, फ्यूचर वैल्यू का आंसर दे देगा। अगर आपने कंप्यूट प्रेस करने के बाद प्रेजेंट वैल्यू बोला, वो आपको प्रेजेंट वैल्यू का आंसर दे देगा, राइट। और भी बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास होते हैं। ये दोस्तों बेसिक फील, अ, इस कैलकुलेटर का। ओके, आपका कैलकुलेटर हो सकता है इससे थोड़ा सा डिफरेंट देखे, लेकिन बटन्स मोर और लेस यही होंगे, लुक वाइज वो थोड़ा सा अलग हो सकते हैं। मेरा खुद का पर्सनल कैलकुलेटर है जो जब मैंने जिस जमाने में सीएफए करा था ये उसका है। ओके, अब जो आपका कैलकुलेटर है दोस्तों उसके साथ हम शुरुआत करते हैं, है ना। तो सबसे पहले एक सेटिंग है इस कैलकुलेटर में जो हमें कैलकुलेटर लेते से ही चेंज करनी पड़ेगी। ओके, तो आप एक काम कीजिए, इस कैलकुलेटर पर आप आइए, ऑन का बटन प्रेस कीजिए, जिन जिन के पास कैलकुलेटर है वो इस कैलकुलेटर पे आ जाइए। और बाय चांस जैसे कुछ स्टूडेंट्स ने अभी क्या किया, उनके पास कैलकुलेटर नहीं है तो वो एंड्रॉइड के प्ले स्टोर पर गए या फिर गूगल पर ऐप स्टोर पर गए और वहां पर जाकर आपने क्या सर्च कर लिया, B A two plus emulator या B A two plus calculator. वहां पर मोर और लेस ऐसा कुछ दिखता हुआ कैलकुलेटर आपको डाउनलोड करने को मिल जाएगा। मैं आपको बता भी देता हूं, ये ऐसा, ये ऐसा कुछ कैलकुलेटर आपको वहां पर सेलफोन में डाउनलोड करने को मिल जाएगा। तो अभी के लिए हमारा काम निकल जाएगा, बाई चांस आपके पास कैलकुलेटर नहीं है तो। ओके, अब एक सेटिंग है दोस्तों जो कि हमें इस कैलकुलेटर में चेंज करनी रहती है, तब जाकर हम तैयार होते हैं हमारे सारे कैलकुलेशंस करने के लिए। ओके, ये जो सेटिंग है ये है related to P by Y. क्या आप अपने कैलकुलेटर में पी बाय वाई ढूंढ पा रहे हैं? ओके, तो इस कैलकुलेटर में ये जो पी बाय वाई है, है ना, पी बाय वाई की वैल्यू ऑलरेडी जो फैक्ट्री सेटिंग है वो आती है ट्वेल्व। अब ये हम कैसे चेक करें सबसे पहले, है ना। ओके, आपने ऑन का बटन तो प्रेस कर ही दिया है। ओके, रिकॉल का बटन प्रेस करें, ओके, सेकंड का बटन प्रेस करें, ये सेकंड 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 का बटन प्रेस करें और फिर ये आई बाय वाई का बटन प्रेस करें तो बेसिकली ये आपको पी बाय वाई शो करेगा। हाँ जी, आपके कैलकुलेटर में क्या आ रही वैल्यू? टेन आ रही है, आपके कैलकुलेटर में वन आ रही है, है ना? ओके ठीक है, हमें एक्चुअली इस वैल्यू को वन पर लेकर आना है, है ना? ओके, तो बातों ही बातों में आप ये जो सेकंड का बटन है उसका यूज समझ गए। सेकंड के बटन का क्या यूज है? जो बटन के ऊपर लिखा हुआ है वो नहीं, जो नहीं, जो बटन के इधर ऊपर लिखा हुआ है, जो बटन पर लिखा हुआ है वो नहीं, जो बटन के ऊपर लिखा हुआ है अगर वो काम आपको करना हो तो हमें पहले सेकंड वाला बटन प्रेस करना पड़ेगा और फिर जो भी बटन आप प्रेस करेंगे उसके ऊपर वाला काम हो जाएगा, राइट। आखिर ये पी बाय वाई क्या है? ये है periods per year, periods per year. Basically क्या होता है, अगर इंटरेस्ट रेट है twelve percent per annum, interest rate कितनी है? ट्वेल्व परसेंट पर एनम, है ना। अब क्या आपको ये पता है कि ये जो ट्वेल्व परसेंट पर एनम है इसमें दो सिचुएशंस हो सकती हैं। या तो हो सकता है कि आपको साल में एक बार ही ब्याज मिल रहा हो, या फिर हो सकता है कि साल में आपको दस बारह बार ब्याज मिल रहा हो, राइट। सपोज करें कि twelve percent per annum is the rate of interest और आपको ईयरली इंटरेस्ट मिल रहा है, तो कायदे से अब आप जो भी रुपया इन्वेस्ट करेंगे, सपोज करें कि आप हंड्रेड थाउजेंड डॉलर का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप ट्वेल्व परसेंट सिर्फ एक बार जोड़ेंगे, बेसिक प्रिंसिपल, यस। सपोज करें कि twelve percent per annum is the rate of interest, लेकिन ये ब्याज आपको कैसा मिल रहा है? मंथली। तो क्या बारह बारह परसेंट हर महीने मिलेगा, या कॉमन सेंस से हम जानते हैं कि पहले इस ट्वेल्व परसेंट को डिवाइड किससे करना पड़ेगा? ट्वेल्व। और क्योंकि मंथली ब्याज मिल रहा है यानी हर महीने हमें कितना मिलेगा? वन परसेंट, राइट। ओके, तो पीरियड्स पर ईयर अगर हम रहने देते, जैसे आपके कैलकुलेटर में आपने बताया टेन है, किसी में वो ट्वेल्व रहता है, अ, मैंने ये जो कैलकुलेटर दिया आपको इसमें वन ऑलरेडी सेट है, हमें इसे वन पर करना है ताकि पीरियड्स पर ईयर कितना रहे, वन। तो ये बेसिक सेटिंग करनी है। अब इसको किस तरीके से हम सेट करेंगे? ओके, <clears throat> तो ये प्रोसेस दोस्तों आपको यहाँ पर किताब में लिखी हुई है। सबसे पहले आप सेकंड का बटन प्रेस करें अपने कैलकुलेटर में, सेकंड का बटन प्रेस करें, ये रहा सेकंड का बटन, सेकंड का ये रहा बटन, ये ये रहा बटन सेकंड, है ना। ओके, सेकंड का बटन प्रेस करने के बाद पी बाय वाई प्रेस करें, यानी basically I by Y press करेंगे तो पी बाय वाई आ जाएगा, है ना। ओके, अब इसके बाद वन प्रेस कीजिए, वन प्रेस करा, हाँ। अब इसके बाद हमें एंटर का बटन प्रेस करना है और एंटर का बटन आपको थोड़ा सा ढूँढने पर मिल जाएगा। ढूंढे दोस्तों कहाँ है, मिल गया। ओके, ये रहा एंटर का बटन, कर दिया आपने एंटर का बटन प्रेस, यानी पी बाय वाई की वैल्यू अब कितनी सेट हो गई है, वन।
अब हमें इस सेटिंग से, मतलब इस सेटिंग मोड से हमें बाहर आना है, तो हमें क्विट करना है, राइट। क्विट करने के लिए क्या सीधे सीपीटी दबाएंगे? नहीं, पहले सेकंड का बटन एंड then CPT का बटन प्रेस करेंगे, कंप्यूट का बटन प्रेस करेंगे तो क्विट हो जाएगा सेटिंग से, राइट। अब आपकी पी बाय वाई की सेटिंग कितनी हो चुकी है? 1। अब हम इसे कैसे वेरीफाई कर सकते हैं? आप सी ऑब्लिक सी का बटन दबाइए, सारे क्लियर वर्क हो जाएंगे। हाँ, अब आप आरसीएल का बटन दबाइए, which simply means recall, right, और सेकंड आई बाय वाई। अब आ गई सेटिंग 1, यस, हमें ये P by Y is equal to 1 चाहिए। और एग्जाम में भी ध्यान रखना, ये सेटिंग जाओ उससे पहले प्लीज चेक कि P by Y is equal to 1। Sir मतलब चेक करना पड़ेगा, ये अपने आप रातों रात ये सेटिंग बदल जाती नहीं। जब तक आपके कैलकुलेटर की बैटरी चल रही है तब तक ये सेटिंग जो आपने कर दी उसी पर रहेगी, अनलेस आप मैन्युअली उसे चेंज करें, और हम ऐसे क्लास में कभी भी चेंज, कभी भी चेंज नहीं करेंगे, राइट। ये पी बाय वाई 1 रखना, नहीं तो वो इंटरनली क्या कर रहा है, क्या गलत कर रहा है आपको पता नहीं चलेगा। ओके, तो दोस्तों ये हमने एक छोटी सी यहाँ पर सेटिंग कर ली, पी बाय वाई को 1 सेट कर लिया। इसका इंप्लाइड मीनिंग है कि अब जो हम इंटरेस्ट बोलेंगे ना कैलकुलेटर वही मानेगा। इसके पहले जो आपने मुझे बताया था ना कि पी बाय वाई 10 है, तो कैलकुलेटर पता है मन ही मन क्या करता, वो 12% जैसे आप इंटरेस्ट रेट बोलते तो वो उसे डिवाइडेड बाय 10 करके ये मान लेता कि 1.2% का इन रेट ऑफ इंटरेस्ट है। हम ये नहीं चाहते हैं कि हम उसे बताएं 12 और वो उसे कंप्यूट करते वक्त क्या यूज करे 1.2, हम बताएं 12 तो वो यूज करे क्या 12, ठीक है। चलिए दोस्तों <clears throat> ये हमने सेटिंग भी यहाँ पर चेंज, अ, चेक कर ली है। ये सारे बटन्स दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ, एन यानी number of periods, I by Y यानी इंटरेस्ट रेट या फिर interest yield, present value, future value, payment and compute. Okay, अब जब भी हम टाइम वैल्यू ऑफ मनी को पढ़ेंगे तो इस तरीके की टाइमलाइंस जो मैंने यहाँ पर बनाई है, अगर हम इसे बनाएंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। इससे हमारा, अ, मेंटली चीजें हमें क्लियर होती है कि कौन सी चीज कहाँ है और वो कहाँ से कहाँ जा रही है। ओके दोस्तों, एक छोटा सा हम यहाँ पर एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज करें कि आज हम कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जिसमें हमें कितने डॉलर्स लगाने हैं, $1000 लगाने, राइट। सो $1000 लिखा है मैंने, या फिर उसके आगे माइनस का भी साइन है, माइनस का भी साइन है ना। बाय डिफॉल्ट कभी भी कंफ्यूजन का स्टेट हो तो जो भी आउटफ्लोज हो उसे किस साइन से डिनोट करें, माइनस। आउटफ्लोज यानी $1000 हमारे पास से जा रहे हैं। ये इन्वेस्टमेंट हमें अगले 5 इयर्स तक कितने डॉलर्स देगा, $250 देगा। Is that clear? Okay. अब दोस्तों जो आज आपके पास से $1000 जा रहे हैं उसको आपने किससे डिनोट किया, जीरोथ टाइम पीरियड पर डिनोट किया। और जो first year, second year, third year, fourth year, fifth year में $250 आ रहे हैं उसको आपने 1 2 3 4 5 पर लिखा। यहां पर हम दो चीजें क्लियर करना चाह रहे हैं। ये जो $250 आपको मिल रहे हैं, है ना, इट्स एन इनफ्लो, हमने इसको प्लस में लिखा है। ये $250 एग्जैक्टली आपको कब मिल रहे हैं, फर्स्ट ईयर के बिगिनिंग में मिल रहे हैं या फर्स्ट ईयर के एंड में मिल रहे हैं?
फर्स्ट ईयर के एंड में। बाय डिफॉल्ट पूरे फाइनेंस में अजम्पशन होता है कि अगर मैं आपको बोलता हूं कि मैं आपको फोर्थ ईयर में वन लाख रुपीस दूंगा तो इसका इंप्लाइड मीनिंग है कि फोर्थ ईयर के एंड में वन लाख रुपीस मिलेंगे। That's the default assumption, right. तो अगर आपको किसी व्यक्ति ने प्रॉमिस किया है कि मैं फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर से लेकर फिफ्थ ईयर में आपको टू फिफ्टी दूंगा, इसका इंप्लाइड मीनिंग है कि वो फर्स्ट ईयर के एंड में हमें टू फिफ्टी डॉलर्स देगा, राइट। दोस्तों अगर कोई बोले कि फर्स्ट ईयर का बिगिनिंग कहां है, तो फर्स्ट ईयर का बिगिनिंग यहां, this is the beginning of first year, right, and this is the end of the first year. अब जो फर्स्ट ईयर का एंड होता है ना, बाय डिफॉल्ट वही क्या हो जाता है, सेकेंड ईयर का बिगिनिंग हो जाता है, राइट। यानी जब आप क्वेश्चंस करेंगे एग्जाम में, उन्होंने फर्स्ट ईयर का एंड बोला हो या सेकेंड ईयर का बिगिनिंग बोला हो, हमारे लिए it is simply first year end. Second year beginning simply means it is the end of the first year. Is that clear? ये बाय डिफॉल्ट हमारा फाइनेंस का रूल है, है ना। टैक्सेशन में ऐसा नहीं होता है, अकाउंट्स में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि वहां तो एक दिन में पूरा साल बदल जाता है। टैक्सेशन में एक दिन पहले इनकम मिले, बाद में इनकम मिले, तो पूरा सारा चेंज हो जाता है। फाइनेंस में टाइम वैल्यू ऑफ मनी करते वक्त ऐसा कोई अजम्पशन नहीं लिया जाता है कि साल बदल गया तो सारी चीजें बदल गई। ऐसा माना जाता है that first year beginning is as, sorry, second year beginning is as good as as good as, क्या वर्ड बोल दिया, as good as first year end. Is that clear? तो ये बेसिक चीज आप यहां पर ध्यान रखना, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब एक और चीज, क्योंकि आप और मैं यहाँ पर टाइम वैल्यू ऑफ मनी पढ़ेंगे, यानी कि हम चीजों को कंपाउंड करके फ्यूचर में ले जाएंगे या फिर डिस्काउंट करके प्रेजेंट में लेकर आएंगे, तो फ्रैक्शनल डिफरेंसेस आ सकते हैं, राइट। एक और चीज, एक और सेटिंग हम हमारे कैलकुलेटर में देखना चाहते हैं, वो ये है कि वो कितने डेसिमल पॉइंट्स तक हमें रिजल्ट देगा। ये हमारे कंट्रोल में होता है कि वो कितने डेसिमल पॉइंट तक हमें आंसर दे। आप एक काम कीजिए, अपना जो कैलकुलेटर है उस पर, उसमें आप एक काम कीजिए, मैं जस्ट चेक करना चाह रहा हूं कि आप, कि आपका कितना डेसिमल प्लेसेस तक सेट है। हमें उसे टू डेसिमल प्लेसेस तक लाना है, राइट। आप एक काम कीजिए, फाइव जीरो फिफ्टी कीजिए, फिफ्टी आपने लिखा और अब आप इक्वल टू का बटन प्रेस कर दीजिए। बताइए क्या आ रहा है, फिफ्टी पॉइंट जीरो जीरो आ रहा है, मतलब आपके कैलकुलेटर टू डेसिमल प्लेसेस तक आंसर देने के लिए सेट है, ठीक है। बाय चांस अगर आपको उसको डेसिमल प्लेसेस इंक्रीज या डिक्रीज करने की जरूरत पड़े तो फिर दोस्तों हमें यहां पर कैलकुलेटर में फॉर्मेट पर जाना पड़ेगा और वहां पर डेसिमल प्लेसेस हमें चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। बट अभी आप बता रहे हैं अगर वो टू डेसिमल प्लेसेस तक सेट है तो फिर we are well and good, है ना। आपका भी कैलकुलेटर टू, टू डेसिमल प्लेसेस तक ही सेट होगा, ये वाला नहीं है, ये वाला फोर तक है। तो अब आप चाह रहे होंगे कि इसको कैसे हम टू पर लेकर आए, because to बहुत कन्वीनियंट भी होता है, राइट। तो दोस्तों अब कैलकुलेटर की डेसिमल प्लेसेस सेट करने के लिए हम्म आप एक काम कीजिए, आपका भी 4 डेसिमल आ रहा है, हमें उसे 2 डेसिमल पर लेकर आना है। ओके, यहां पर आपको फॉर्मेट पर आना है। फॉर्मेट पर कैसे आएंगे थोड़ा सा आप मुझे गाइड कीजिए। सेकंड का बटन प्रेस कीजिए एंड then ये डॉट वाला बटन प्रेस कीजिए, फॉर्मेट। हाँ जी, क्या लिखा हुआ है ये बताइए। डीईसी और 4 पॉइंट और उसके आगे 4 जीरोस आ रहे होंगे, है ना। ओके, आप एक काम कीजिए, मेरी बात माने, अब आप 2 का बटन प्रेस कीजिए। किया आपने 2 का बटन प्रेस, इसके बाद आप यहां पर एंटर का बटन प्रेस कर दीजिए। हाँ जी, अब क्या दिख रहा है आपको स्क्रीन पर? 2.00। कितना समझदार कैलकुलेटर है। जब 4 डेसिमल होता है तो 4 को सिर्फ 4 नहीं बोलता है, 4.4 टाइम 0। जब आपने 2 पर सेट कर दिया तो 2.00। अभी अगर आप 1 बोलेंगे तो क्या बोलेगा? 1.0। ओके दोस्तों, ये हमने यहाँ पर सेटिंग कर दी इसकी, ठीक है। अब आप सेकंड का बटन प्रेस कीजिए और क्विट कर लीजिए, ठीक है। क्विट यानी सीपीटी का बटन, ठीक है, सेकंड का बटन और क्विट कर लीजिए, है ना। तो अब आपका कैलकुलेटर 2 डेसिमल पर आ गया। कैसे वेरीफाई करेंगे? सी ऑब्लिक सी का बटन प्रेस कीजिए, कोई सा भी मन से जो आपको लगे वो नंबर आप टाइप कीजिए बिना डेसिमल के और इक्वल टू प्रेस कर दीजिए, वो 2 डेसिमल तक आ जाएगा। आ गया, ओके। चलिए, तो ये हमारी दो सेटिंग्स थी, कंप्लीट हो गई। पी बाय वाई को हमने 1 पर सेट कर दिया और डेसिमल फॉर्मेट हमने 2 पर सेट कर दिया, ठीक है, ओके। अब दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको कंपाउंडिंग और डिस्काउंटिंग सिखाऊं, सबसे पहले हम एक छोटा सा डिस्कशन इंटरेस्ट रेट्स के बारे में कर लेते हैं। ओके, इस डिस्कशन को हम दो लेयर में डिवाइड कर रहे हैं। दोस्तों, जब आप बैंक में एफडी करते हैं, है ना, तो बैंक में एफडी देखा जाए तो प्रैक्टिकली रिस्क फ्री होती है, यस और नो? बैंक में जब आप एफडी करते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं, तो जो भी आप पैसा बैंक में जमा करते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट में, अगर मैं इंडियन सिनेरियो की बात करूं तो अगर आपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में पैसा जमा किया है तो उसमें कोई रिस्क है? वो रिस्क फ्री है, वो रिस्क फ्री है, उसमें कोई रिस्क नहीं है, राइट, कोई रिस्क नहीं। State Bank of India is never going to default, right, नहीं करेगा, है तो बैंक ही ना। बैंक डिफॉल्ट कर सकती है क्या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया? मतलब मैं, मैंने एक वर्ड यूज करा था प्रैक्टिकली, तो प्रैक्टिकली एसबीआई तुमको लगता है डिफॉल्ट करेगी इंडिया में? प्रैक्टिकली, बस चलिए। तो प्रैक्टिकली दोस्तों बैंक में जब आप एफडी करते हैं वो कैसी रहती है? विदाउट एनी रिस्क होती है, राइट। आज तक किसी, किसी की एफडी का पैसा एसबीआई ने डिफॉल्ट कर दिया? नहीं कर, ओके, कभी भी नहीं करेंगे, है ना। <clears throat> गवर्नमेंट का सपोर्ट है उनको, और अगर एसबीआई ने डिफॉल्ट कर दिया तो देश ही कंगाल हो जाएगा, क्योंकि अगर उस बैंक पे भरोसा नहीं रहा तो इकोनॉमी बंद हो जाएगी। चलिए दोस्तों, तो प्रैक्टिकली एसबीआई की फिक्स्ड डिपॉजिट कैसी होती है? रिस्क फ्री होती है। ओके, सपोज करें कि आपके पास 1 लाख रुपीस है, ज्यादा बड़ी बात नहीं कर रहा हूं मैं, आपके पास 1 लाख रुपए हैं, है ना। अब आपने कहा यार 1 लाख रुपए से क्या किया जाए, तो आपने देखा यार एक लाख रुपए से मैं क्या कर सकता हूँ, एक कार खरीद सकता हूँ, मैं टाटा नैनो कार खरीद सकता हूँ, है ना। टाटा मोटर्स की नैनो कार मुझे एक लाख रुपए में मिल जाएगी, सेकेंड हैंड मिल जाएगी अगर फर्स्ट हैंड नहीं मिल रही तो, बट एक लाख रुपए में मिल जाएगी। आपने कहा इससे मेरा बढ़िया काम हो जाएगा। अभी मैं कोचिंग क्लास आता हूँ टू व्हीलर से, टू व्हीलर में बारिश में मुझे रेनकोट पहनकर आना पड़ता है, धूप में आते हैं तो धूप लगती है, सर्दी में ठंड लगती है। टाटा नैनो कार तीनों मौसम की मेरी साथी रहेगी, सर्दी में मुझे ठंड से बचाएगी, गर्मी में मुझे धूप से बचाएगी और बारिश में मुझे बारिश से बचाएगी। आपने सोचा टाटा नैनो कार खरीद लें, पर आपने कहा यार वन लाख रुपीस में टाटा नैनो कार आ जाएगी, फिर उसमें पेट्रोल डलवाने के तो अब मेरे पास पैसे ही नहीं बचेंगे। एक काम करते हैं, इस वन लाख रुपीस को ले जाकर बैंक में जमा करते हैं, एफडी करते हैं इस रुपयों की, और फिर एफडी से जो ब्याज मिलेगा तो मेरे पास कार खरीदने के भी पैसे होंगे और, और पेट्रोल डलवाने के भी पैसे अब मेरे पास आ जाएंगे। आप गए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और आपने वहां पर बैंक के अधिकारी से पूछा, सर मुझे वन ईयर की एफडी करनी है, what is the rate of interest? He said rate of interest is seven percent per annum. उन्होंने क्या बोल दिया, seven percent per annum rate of interest. आप ख्यालों में गुम हो गए, एक लाख रुपए आज जमा करूंगा, एक साल बाद एक लाख सात हजार, one lakh seven thousand rupees होंगे। यस, सेवन थाउजेंड रुपीज मैं कमाऊंगा। तभी एक व्यक्ति आपके पास आया और उन्होंने बोला, ये जो खुशी तुमने अभी बनाई है ना, इसे यस सेवन थाउजेंड रुपीज करके सात हजार रुपए की खुशी मत बनाओ। हमने कहा अभी इन्होंने बोला सेवन परसेंट इंटरेस्ट देंगे, हाँ इन्होंने बोला सेवन परसेंट इंटरेस्ट देंगे, आप मुझे कंफर्म वन लाख रुपीज में आपको दूंगा, आप सेवन थाउजेंड की इनकम मुझे प्रोवाइड करेंगे? बैंक मैनेजर ने कहा हाँ। तो फिर आपने उन भाई साहब से पूछा, भाई क्यों मैं खुश नहीं हूं सेवन थाउजेंड के लिए? उस व्यक्ति ने बोला कि एक साल बाद जब ये बैंक वाला आपको one lakh seven thousand rupees देगा तब तक चीजें महंगी हो चुकी होंगी, महंगाई देश में है, तो वो चीजें जो आज आप वन लाख रुपीस में खरीद पा रहे हो वो चीजें एक साल बाद वन लाख में नहीं आएंगी, कुछ ज्यादा रुपए आपको देने पड़ेंगे। हमने कहा बात तो सही है, बैंक वाला तो हमें सेवन थाउजेंड रुपीस दे रहा है, सेवन परसेंट दे रहा है, लेकिन जब तक मुझे ये इनकम मिलेगी तब तक मैं वो चीजें जो आज खरीद सकता हूं, अगर वही चीजें एक साल बाद खरीदने जाऊंगा तो वो चीजें ही महंगी हो जाएगी, यानी मेरी कमाई मेरे पास रहेगी या कुछ कमाई महंगाई खा जाएगी, मेरी कुछ कमाई महंगाई खा जाएगी। सपोज करें इंडिया में rate of inflation is five percent, ज्यादा बड़ी बात नहीं कर रहा हूं, इंडिया में इन्फ्लेशन का रेट कितना है, फाइव परसेंट। तो प्रैक्टिकली पता है क्या होगा? प्रैक्टिकली जो आप सात हजार रुपए की कमाई कमाओगे ना, सेवन थाउजेंड रुपीज की इनकम कमाओगे, उसमें से सेवन थाउजेंड की इनकम में से पांच हजार रुपए की बलि किसको चढ़ जाएगी?
इन्फ्लेशन को। तो जो आपकी रियल असली इनकम है वो कितनी आएगी? 2000, राइट। ये जो मैं नंबर्स बोल रहा हूं वो अप्रोक्सीमेट नंबर्स है, एक्यूरेट नंबर्स इससे थोड़े से डिफरेंट आएंगे। जिन्होंने बाई चांस सीए में पढ़ रखा हो रियल रेट इन्फ्लेशन रेट उनके लिए, राइट। नहीं पढ़ रखा है कोई बात नहीं, आप ज्यादा क्लीन एंड क्लियर अप्रोच से चल रहे हैं। सेवन थाउजेंड रुपीज की इनकम है, उसमें से पांच हजार रुपए गुप गए, कौन ले गया? इन्फ्लेशन ले गया। रियल इनकम कितनी हुई आपकी? सिर्फ टू थाउजेंड, राइट। अच्छा एक बात बताना, गहरा गहरा सवाल पूछ रहा हूं, ये जो टू थाउजेंड की आपकी रियल इनकम हुई है ना, ये रिस्क लेने की वजह से नहीं हुई है, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की एफडी में तो कोई रिस्क ही नहीं है। ये दो हजार पता है आपने क्यों कमाए हैं? इसलिए कमाए हैं क्योंकि आपने अपने दिल पे पत्थर रखा और कहा अपने आप से कि ए दिल मान जा, एक लाख रुपए आज कंज्यूम करने की बजाय थोड़ा रुक जा, थम जा, ठहर जा, और एक लाख रुपए कब कंज्यूम करना, एक लाख रुपए का सुख कब भोगना, आज भोगने की बजाय एक साल बाद। तो आपने अपने आप को कष्ट दिया है, क्योंकि जब आप मनी का कंजम्पशन डीले करते हो तो आप अपने आप को कष्ट दे रहे हो इस छोटी सी जिंदगी में। अगर आपने मनी का कंजम्पशन थोड़ा और डीले कर दिया कि अभी नहीं एक साल बाद और एक साल नहीं दो साल बाद, तो आप अपना कंजम्पशन फॉरगो कर रहे हो for some period of time, right. उस पैसे का सुख आप आज भोग सकते थे, टाटा नैनो कार आप आज ला, ला सकते थे, राइट। तो just for foregoing the consumption of money और for delaying the consumption of money, the bank is giving you two thousand rupees, क्योंकि ये पैसा बैंक लेगा और बैंक किसी और को देगा और वो व्यक्ति उस रुपयों का सुख आज भोगेगा, राइट। तो ये जो आपको सेवन थाउजेंड इंटरेस्ट मिल रहा है दोस्तों, ये जो सेवन परसेंट आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, है ना, ये सेवन परसेंट इंटरेस्ट के दो कंपोनेंट्स हैं। इस सेवन परसेंट इंटरेस्ट के कितने कंपोनेंट्स हैं? दो कंपोनेंट्स। एक है फाइव परसेंट और दूसरा क्या है? Two percent. Five percent basically क्या है? इन्फ्लेशन। एक बात बोलूं मैं आपको, अगर देश में महंगाई फाइव परसेंट है और आप जाते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपको कोट करता है रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, दे दे भाई पैसा वापस दे दे, क्योंकि जितना तुम दोगे उससे ज्यादा तो चीजें महंगे, हमने आपकी बैंक में एफडी ही नहीं करना, राइट। तो प्रैक्टिकली जो फिक्स्ड डिपॉजिट की रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है वो इन्फ्लेशन रेट से ज्यादा होती है, इज that clear? और वो जितनी एक्सेस होती है उसे हम कहते हैं रियल रिटर्न, क्योंकि यही हमारा रियल रिटर्न है। बाकी तो जो सेवन परसेंट में से फाइव परसेंट है वो तो इन्फ्लेशन की बलि चढ़ जाएगा। This two percent is our real return, right. दोस्तों ये जो सेवन परसेंट है ये क्या है? ये है हमारी risk free rate of interest. यानी अगर कोई आपसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ ले कि risk free rate of interest के दो कंपोनेंट्स बताइए, तो आप risk free rate of interest के दो कंपोनेंट्स क्या बोलेंगे? One is inflation and another is real return. Is that clear? Okay. Always risk free rate of return should be higher than the inflation rate. Temporarily ये कम ज्यादा हो जाते हैं इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम डिसइक्विलिब्रियम की वजह से, but over longer period of time हमेशा बैंक को इन्फ्लेशन से ज्यादा ही देना पड़ेगा, नहीं तो बैंक के पास कोई एफडी ही नहीं करेगा। बेसिक रूल आपको पता है। ओके, अब दोस्तों एक बात बताइए, ये आप और मैं किसकी बात कर रहे थे? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की, which is practically risk free, जिसमें आप पैसा लगा दो 10 लाख का, मैं कहता हूँ 10 करोड़ की क्या 1000 करोड़ की एफडी कर दो, नहीं डूबना आपका पैसा। सपोज करो इसकी बजाय आप कहीं दूसरी जगह में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। सपोज करें कि आप मिस्टर अडानी के बॉन्ड्स खरीद रहे हैं। भैया आपके पास लाख रुपए रखे हुए हैं, आपके पास लाख रुपए को लेकर दो ऑप्शन, या तो एसबीआई में जाकर अपनी एफडी कर दो और चैन की नींद सो जाओ, और या फिर आप ये 1 लाख रुपीस किसको दे दो, मिस्टर अडानी को दे दो, राइट। मिस्टर अडानी को जैसे ही आपने 1 लाख रुपीस दिए, क्या ये कंप्लीटली रिस्क फ्री है या बॉस रिस्क तो है? रिस्क है वो तो आप अडानी को दो या अंबानी को, रिस्क तो है। इनफैक्ट अगर आप टाटा को भी देंगे तो कुछ रिस्क तो है। Is that clear? तो जैसे ही आप गवर्नमेंट या गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के बाहर निकले, प्राइवेट पार्टीज के पास गए, तो then there is an element of risk. My question to you is, will you accept any return which is equal to 7% or less than 7% on your investment in Adani bonds, or you would definitely require a higher rate of return? Higher rate of return. Suppose I think जो मुझे आपको देखकर लग रहा है वो ये है कि आप मिनिमम 11% तो मांगेंगे। बॉस अडानी, हम आपको पैसा देकर हम भी रिस्क ले रहे हैं, अब आपके ऊपर जो भी रिपोर्ट आएगी वो सब हमें पढ़नी पड़ेगी। So there is an element of risk, और ये रिस्क लेने की वजह से, ये रिस्क लेने की वजह से अब हमें आपके बॉन्ड्स पर रिटर्न ज्यादा चाहिए। तो दोस्तों ये जो 11% है ना, इसके दो कंपोनेंट्स हैं। एक तो कोई भी व्यक्ति जो गवर्नमेंट के अलावा है उससे हम कम से कम उतना तो रिटर्न मांग ही लेंगे जितना गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशंस दे रही, जो रिस्क फ्री रिटर्न है, जो बिना रिस्क के रिटर्न कमा रहे उतना तो चाहिए ही चाहिए, बट पर हमें आपसे प्रीमियम रिटर्न्स चाहिए, और इसे हम क्या बोलते हैं, रिस्क प्रीमियम, राइट। तो जब हम अडानी के बॉन्ड्स में पैसा लगाएंगे तो हम 7% में चुप नहीं बैठेंगे, हमें एडिशनल रिटर्न चाहिए। दोस्तों रिस्क प्रीमियम कितना परसेंट हम मांग रहे हैं? 4%। अच्छा ये बहुत सिंपल सा गणित है, जितना ज्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट होगा आप उतना ज्यादा रिस्क प्रीमियम मांगेंगे और उतना ज्यादा आपका फाइनली रिक्वायरमेंट ऑफ रिटर्न आएगा। ये जो 11% है दोस्तों, दिस 11% is required rate of return. इसे क्या बोलते हैं? रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। इसको हिंदी में बोलते हैं मुझे इतना रिटर्न चाहिए, जैसे बच्चे नहीं होते छोटे छोटे, मुझे इतना रिटर्न चाहिए मतलब चाहिए 11%, राइट। भाई क्यों चाहिए 11? क्योंकि 7 तो गवर्नमेंट ही दे रही है और आप तो गवर्नमेंट हो नहीं, तो मुझे तो आपसे ज्यादा ही रिटर्न चाहिए। नहीं, अगर आप 7 ही दे रहे हो तो फिर मैं चला गवर्नमेंट के पास जहां मुझे कोई रिस्क नहीं है। तो क्योंकि आप में रिस्क है इसलिए मुझे रिस्क प्रीमियम चाहिए। मिस्टर अडानी जी ने आपको कॉल किया और बोला क्या रिस्क लगती है आपको?
बोलेंगे सर रिस्क है मतलब नहीं, क्या रिस्क लगती है आपको? तो हम बोलेंगे ठीक है, अब जब आप हमारे इतना पीछे पड़ ही गए हैं तो अब हम आपको बता ही देते हैं कि आखिर क्या-क्या रिस्क। हमने कहा सबसे पहली है डिफॉल्ट रिस्क। उन्होंने कहा क्या बात कर रहे हैं? हमने कहा हाँ, आप भी हैं तो एक इंसान ही, और इंसान से गलतियां हो सकती हैं। हो सकता है कि आपके बॉन्ड्स की जब ड्यू डेट आए, सपोज करो ten years down the line जब आपके बॉन्ड की ड्यू डेट आए, तब तक हो सकता है कि सरकार बदल जाए, तब तक हो सकता है कि आपका जो बिजनेस है, जो गवर्नमेंट ने आपको कॉन्ट्रैक्ट्स दे रखे हैं, वो आपसे छिन जाए, and you might be on the verge of default. वो रिस्क है, वो प्रैक्टिकली रिस्क है, है ना। एसबीआई ऐसा डिफॉल्ट नहीं करेगा, लेकिन आप तो कर सकते हैं। उन्होंने कहा ठीक है चलो डिफॉल्ट रिस्क। और कोई सी रिस्क इसके अलावा नजर आती है आपको मेरे बॉन्ड में? हमने कहा हाँ सर, एक और रिस्क है which is called as liquidity risk. Adani ji ने पूछा बेटा ये क्या होती है लिक्विडिटी रिस्क? हमने कहा देखो अडानी जी बहुत सिंपल सी बात है, ये है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, मैं यहां पर जाकर करता हूं टेन इयर्स की फिक्स्ड डिपॉजिट और उसकी बजाय मैं आपके टेन इयर्स बॉन्ड खरीदता हूं, है ना। सपोज करो three years down the line खुदा न खास्ता मुझे कुछ जरूरत पड़ गई रुपयों की, मैं सीधे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की नजदीकी शाखा जाऊंगा, वहां पर बता दूंगा कि मेरा इतना फिक्स्ड डिपॉजिट है, मुझे मेरा पैसा चाहिए। बैंक का अधिकारी जरूर बोलेगा कि सर आपने तो दस साल की एफडी कर रखी थी, लेकिन मैं बोलूंगा नहीं मुझे पैसा अभी जरूरत है तो मुझे चाहिए। उसको जो भी चार्जेस होंगे उसके वो सब प्री डिफाइंड रहते हैं, मन से नहीं रहते हैं, जो भी होंगे वो कट करके मुझे इमीडिएटली पैसा मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देगा, जिससे मैं इमीडिएटली मेरे रिक्वायरमेंट मीट कर सकता हूं। अडानी जी हो सकता है कि मैं आपका बॉन्ड पेपर लेकर बाजार में जाऊं तो मुझे खरीदार ही ना मिले, there is a possibility, right? Okay, तो इसको कहते हैं लिक्विडिटी रिस्क, कि जब मैं उस इंस्ट्रूमेंट को सेल करने जाऊंगा तो मार्केट में इतनी सफिशिएंट लिक्विडिटी ही नहीं होंगी, इतने सफिशिएंट बायर ही नहीं होंगे who are ready to buy the bonds, और उस केस में मुझे हो सकता है कि रुपए का माल नब्बे पैसे में देना पड़े। रुपए का माल नब्बे पैसे में देना पड़ेगा मतलब क्या है कि उस बॉन्ड की वैल्यू है, लेकिन क्योंकि खरीदारी नहीं तो मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट देना पड़े, and that is called as what, liquidity risk. दोस्तों आपने कहीं ना कहीं सुना होगा आपके घर परिवार में कि किसी व्यक्ति को पैसों की एकदम जरूरत थी और उसने इमीडिएटली प्रॉपर्टी बेची, तो क्या वो पूरे दाम में बिकती है, थोड़ा कम करके बेचना पड़ता है? That is, that is called as liquidity risk, की सफिशिएंट लिक्विडिटी मार्केट में नहीं थी, राइट। तीसरी एक और रिस्क होती है दोस्तों, जिसका मैं सिर्फ यहां पर नाम लिख रहा हूं, उसको ज्यादा डिटेल में हम हमारे फिक्स्ड इनकम मॉड्यूल में देखेंगे, and that is called as maturity risk, right. Maturity risk को हम ड्यूरेशन रिस्क भी कह सकते हैं, और जितना लॉन्गर ड्यूरेशन का बॉन्ड रहता है उसमें उतनी ज्यादा मैच्योरिटी रिस्क रहती है। आप मैच्योरिटी रिस्क का जो आप मतलब समझ रहे हैं वो उसका मतलब नहीं है। आप ये मतलब समझ रहे हैं कि मैच्योरिटी के वक्त सामने वाला पैसा नहीं देगा, तो वो तो डिफॉल्ट रिस्क होती है, राइट। मैच्योरिटी रिस्क मतलब I would simply से कि जब हम बॉन्ड में समझेंगे तभी समझे तो ज्यादा अच्छा है, राइट। तो दोस्तों ये तीन तरह की रिस्क होती है और इसकी वजह से प्रीमियम रिटर्न्स मिलते हैं, राइट। तो अगर कोई आपसे रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न का फॉर्मूला पूछ ले, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, तो आप क्या बोलेंगे? Required rate of return is equal to risk free rate of return plus risk premium. कोई बोले भाई रिस्क प्रीमियम क्या, तो कहना ये रहे सारे फैक्टर्स। कोई बोले कि risk free rate of return खुद क्या होती है, तो कहना ये रहे इसके दो कंपोनेंट्स। ओके दोस्तों, ये जो risk free rate bank, State Bank of India हमें दे रहा है सेवन परसेंट का, राइट, ये सेवन परसेंट हमारा रियल रिटर्न है क्या? ट्रू और फॉल्स? ये रियल रिटर्न है क्या? नहीं, it is called as nominal return. ये हमारा नॉमिनल रिटर्न है, यानी जब आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाकर फिक्स डिपॉजिट करेंगे, सेवन परसेंट जो आपको ब्याज मिलेगा that is called as your nominal risk free rate. क्या होता है कि आपको सात हजार की इनकम तो दिख रही है, हम्म, पर वो आपकी नॉमिनल इनकम है। वो क्या है? आपकी नॉमिनल इनकम है, राइट। एक मिनट यार, गलत हो गया। वो है आपकी nominal income. Nominal income is inclusive of inflation. This seven percent is inclusive of inflation. If you want to actually calculate the real return, then you have to eliminate the inflation out of it, right? शायद अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स पढ़ रखा होगा तो वहां पर आपको इकोनॉमिक्स में जीडीपी में ये टर्म्स यूज हुई होंगी, रियल जीडीपी और नॉमिनल जीडीपी। नॉमिनल जीडीपी यानी कि इन्फ्लेशन भी उसके अंदर इंक्लूडेड है, और रियल जीडीपी यानी इन्फ्लेशन हटाकर। अदरवाइज देश तो यूं ही तरक्की कर लेगा कि पहले चीजों के भाव सौ थे, अब भाव दो सौ हो गए तो सारी चीजें डबल हो जाएंगी। लेकिन क्या ये रियल तरक्की हुई? नहीं, इन्फ्लेशन से की गई तरक्की रियल तरक्की नहीं है। तो इन्फ्लेशन का इफेक्ट अगर इंक्लूडेड है that is called as nominal, inflation का इफेक्ट हटा देते हैं then it is called as real, right. आप एक बात बताइए, ये जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न अभी इलेवन परसेंट निकली है, ये real required rate of return है या ये भी नॉमिनल है? ये भी नॉमिनल है क्योंकि इसमें नॉमिनल रिस्क फ्री रेट पर आया है, राइट। तो यूजुअली हम कौन सी रेट्स यूज करते हैं? हम नॉमिनल रिस्क फ्री रेट्स और nominal required rate of returns use करते हैं। तो आप हम यहाँ पर लिख लेते हैं, यूजुअली हम कंपाउंडिंग और डिस्काउंटिंग पर्पसेस के लिए कौन सी रेट्स यूज करते हैं? यूजुअली हम कंपाउंडिंग और डिस्काउंटिंग के लिए कौन सी रेट्स यूज करते हैं? नॉमिनल रेट्स यूज करते हैं, ठीक है, ओके। दोस्तों ये हमने समझा किसके बारे में? इंटरेस्ट रेट्स के बारे में। अब ये जो nominal required rate of return है ना, इसे ही हम कंपाउंडिंग रेट भी कह सकते हैं, इसे ही हम डिस्काउंटिंग रेट भी कह सकते हैं, या फिर हम इसे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी कह सकते हैं। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हम इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि ये पैसों पर मुझे बॉस इलेवन परसेंट रिटर्न चाहिए। अडानी जी ने पूछ लिया क्यों चाहिए, तो हम कहेंगे कि अडानी जी आपके ही जैसे एक और व्यक्ति हैं जिसमें लगभग सिमिलर रिस्क है, सपोज तो वो अगर मुझे 11% रिटर्न दे रहे हैं और मैं उनको छोड़कर अगर आपके पास पैसा लगा रहा हूं, so I am losing an opportunity to earn कितना return, 11% return. So I need, I require how much return from you, 11%। Suppose करो इस, इस बीच जब तक आपकी बातचीत चल रही थी, अंबानी जी ने अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिया, उन्होंने क्या बोला, 12% देंगे। अब आप क्या बोलोगे, अडानी जी सॉरी आप लेट हो गए, अब मैं 11 में नहीं मानने वाला, because I have an opportunity elsewhere to earn कितना percent, 12%। So simply I would require how much, 12% return from you. अब दोस्तों ये जो 11 की जगह 12% हमारा रिक्वायरमेंट ऑफ रिटर्न बढ़ा है, उसके पीछे कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। हो सकता है रिस्क बढ़ गई हो, हो सकता है इकोनॉमी में इन्फ्लेशन बढ़ गया हो, या हो सकता है रियल रिटर्न की रिक्वायरमेंट बढ़ गई हो, राइट। तो दोस्तों यहाँ पर ये कुछ नाम होते हैं, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न भी कंपाउंडिंग डिस्काउंटिंग रेट होता है, डिस्काउंट रेट भी बोलते हैं और उसे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी बोलते हैं। Is that clear? ये सारी टर्मिनोलॉजी इंटरचेंजेबली यूज होगी। ये मैंने आपको बताया nominal risk free rate, nominal risk free rate is equal to real risk free rate plus expected inflation rate. Obviously यहां पर वर्ड क्या यूज किया हुआ है, एक्सपेक्टेड। जो इन्फ्लेशन हो चुका है वो नहीं देखा जाता है, जो इन्फ्लेशन एक साल में होने, अरे आप एक साल के लिए एफडी कर रहे हो ना, तो कौन सा पुराना इतिहास के पन्नों में दर्ज इन्फ्लेशन देखेंगे, आगे होने वाला इन्फ्लेशन, आगे होने वाला इन्फ्लेशन देखेंगे, राइट। ओके दोस्तों ये देखिए नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट, यानी जो अडानी के बॉन्ड्स हमें कितना रिटर्न दे रहे हैं, 11% दे रहे हैं, that is nominal rate of interest. और उसके क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, उसका पहला कंपोनेंट है nominal risk free rate. Nominal risk free rate कितनी थी, 7%। और फिर ये तीन तरह की रिस्क लेने के लिए हमें कुछ और प्रीमियम मिलती है, और ये सारी चीजें डिपेंड करती है कि कितनी ज्यादा रिस्क है। Other things being constant, default risk जितनी ज्यादा होगी उतनी डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम होगी। लिक्विडिटी जितनी कम होगी, लिक्विडिटी, लिक्विडिटी यानी समझते हो मार्केट में डेप्थ, यानी कितने इनफ बायर्स और सेलर्स हैं क्या उस कमोडिटी के लिए। अगर हाँ, if there are enough buyers and sellers तो लिक्विडिटी इज हाई, तो उस केस में लिक्विडिटी प्रीमियम कम लगेगी। लेकिन लिक्विडिटी बहुत लो है, बहुत कम गिने चुने उसके बायर्स या सेलर्स हैं, तो फिर लिक्विडिटी प्रीमियम ज्यादा लगेगी, राइट। मैच्योरिटी रिस्क अगर ज्यादा है तो प्रीमियम ज्यादा लगेगी, मैच्योरिटी रिस्क अगर कम है तो प्रीमियम कम लगेगी। ये दोस्तों हमने बेसिक देखा कैलकुलेटर के अलावा कि आखिर इंटरेस्ट रेट के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं। एक छोटी सी क्विज हम यहाँ पर खेलते हैं, बताएंगे दोस्तों आंसर, क्वेश्चन पढ़ेंगे, आंसर बताएंगे। An interest rate is best interpreted as, तो इंटरेस्ट रेट को हम डिस्काउंट रेट भी बोलते हैं, यस। इंटरेस्ट रेट को हम रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न भी बोलते हैं, यस। और इंटरेस्ट रेट को हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी बोलते हैं, राइट। तो करेक्ट आंसर यहां पर क्या है, सी है। यानी आप एक बात बताइए, फर्स्ट ए और बी में आपको क्या आपत्ति रही?
आपको ये आपत्ति रही कि interest rate is not a measure of risk. In fact interest rate comprises some portion of the measurement of risk. ये जो यहां पर मैंने नहीं आपको एग्जांपल दिया था, तो क्या ये 11% पूरा ही रिस्क ही है या इसके अंदर सिर्फ 4% ही मेजरमेंट ऑफ रिस्क है, बचा हुआ तो रिस्क फ्री है, बचा हुआ तो रिस्क फ्री है। तो जो भी हमारा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है, इंटरेस्ट रेट होता है, वो कंप्लीटली मेजरमेंट ऑफ रिस्क नहीं होता, उसके अंदर एक कंपोनेंट कैसा होता है जो बिना रिस्क लिए ही मिल जाता है। इसलिए interest rate can not be interpreted as a measure of risk. Okay, second A, right, interest rate जिसमें से इन्फ्लेशन प्रीमियम हटा दी गई है, तो ऐसी इंटरेस्ट रेट जिसमें से इन्फ्लेशन प्रीमियम हटा दी गई वो क्या बन जाती है, रियल इंटरेस्ट रेट। तो ये क्यों नहीं बोला, क्योंकि ये रिस्क फ्री बोल दिया, जबकि ऊपर जो इंटरेस्ट रेट बोली वो इंटरेस्ट रेट बोली, वो रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट नहीं बोली। आप एक बात बताइए, अगर यहां पर वर्ड रिस्क फ्री लिखा होता तो फिर कौन सा आंसर सही होता? और risk free interest rate from which inflation premium has been subtracted is real risk free rate. Is that clear? अगर ये होता यहां पर तो फिर सी वाला सही होता। Is that clear? ठीक है, चलिए दोस्तों, अब थर्ड वाला क्वेश्चन हमारा थोड़ा सा ट्रिकी है, देखते हैं हम इसे। The table below gives current information on the interest rates for two two year and two eight year maturity investments. दोस्तों नीचे कुल मिलाकर हमें फर्स्ट इन्वेस्टमेंट और सेकंड इन्वेस्टमेंट दे रखा है, फोर्थ और फिफ्थ इन्वेस्टमेंट दे रखा है। फर्स्ट और सेकंड की मैच्योरिटी कितनी है, 2 इयर्स, और इन दोनों की मैच्योरिटी कितनी है, 8 years, right. Then the table also gives the maturity, liquidity and default risk characteristic of new investment possibility. एक और possibility हमारे पास, and that is investment number 3, right? All investments promise only a single payment, a payment at maturity. सबका कहना है कि सीधे हम मैच्योरिटी पर पेमेंट देंगे, क्योंकि अगर मैच्योरिटी में पेमेंट नहीं मिलता है और बीच-बीच में मिलता है तो एक और रिस्क होती है, हम आगे जाकर पढ़ेंगे, and that is reinvestment rate risk, right. Assume that premiums relating to inflation, liquidity and default risk are constant across all time horizon. मतलब ये 2 साल तक या 8 साल तक यही रहने वाली है प्रीमियम। फर्स्ट इन्वेस्टमेंट की मैच्योरिटी 2 इयर्स है, इसमें लिक्विडिटी हाई है। लिक्विडिटी हाई है मतलब अच्छी बात है, बुरी बात है? अच्छी बात है। लिक्विडिटी हाई है मतलब लिक्विडिटी रिस्क लो है, ठीक है, डिफॉल्ट रिस्क भी लो है, तो ये तो बढ़िया काम है। तो फिर इस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है? सिर्फ 2%। सेकेंड इन्वेस्टमेंट में मैच्योरिटी 2 इयर्स है, मतलब देखा जाए तो as far as maturity risk is concern इनमें मैच्योरिटी रिस्क तो इक्वल ही है, और ओके इनकी जो डिफॉल्ट रिस्क है वो भी इक्वल है, लेकिन क्या इनकी लिक्विडिटी रिस्क इक्वल है? नहीं है। यहां पर लिक्विडिटी कम है मतलब लिक्विडिटी रिस्क ज्यादा है, और यहां पर फिर इंटरेस्ट हमें कितना मिल रहा है?
यानी क्या आप और मैं कह सकते हैं कि जो 0.5% सेकंड इन्वेस्टमेंट में एक्सेस रिटर्न मिल रहा है वो किसकी वजह से मिल रहा है? लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम की वजह से मिल रहा है। Is that clear? Okay दोस्तों, based on the information in the above table address the following questions. अब ये एमसीक्यू क्वेश्चन नहीं, आपका इंटरप्रिटेशन स्किल वाला क्वेश्चन है। ए पॉइंट, एक्सप्लेन, समझाओ इनको, the difference between the interest rates on investment 1 and 2. So now can you tell me why is there a difference? Because of the liquidity risk, where 1 is highly liquid and hence carries low liquidity risk premium, and 2 is less liquid and hence carries high liquidity risk premium. तो 0.5% यहाँ पर excess return liquidity risk premium की वजह से मिल रहा है। ओके, <clears throat> अब दोस्तों बी पॉइंट देखिए क्या पूछा हुआ है, estimate the default risk premium. Default risk के प्रीमियम का हमें आंसर निकालना है कि डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम आखिर कितना है। तो दोस्तों डिफॉल्ट रिस्क के लिए आपको इस कॉलम में आना पड़ेगा और सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट्स लो डिफॉल्ट रिस्क वाले बजाय कि इसके, यानी रिस्क प्रीमियम आपको इस वाले के अंदर नजर आएगी। Yes, but the point is कि इस हाई को करना तो कंपेयर किससे, लो से, बट कौन से वाले लो से कंपेयर करें तो चार चार है,
Eight eight year maturity.
हमें 8 और 8 से, ताकि इनकी मैच्योरिटी सेम दिखे, right. But the problem is कि जैसे ही अब अगर हम इनको 8 और 8 से कंपेयर करेंगे तो इनमें जो डिफरेंस है वो एक फैक्टर की वजह से या दो फैक्टर्स की वजह से डिफरेंस है, दो फैक्टर्स की वजह से डिफरेंस है, राइट। यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि ये जो 4 से कहां पहुंच गए हम, 6.5, कितने परसेंट का डिफरेंस है, 2.5% का डिफरेंस। ये दो कारणों की वजह से, एक तो लिक्विडिटी रिस्क की वजह से और दूसरा डिफॉल्ट रिस्क। इसमें मैच्योरिटी रिस्क तो सेम ही है। यस, हमें दोस्तों हमारे फर्स्ट पॉइंट ए पॉइंट में जो एक्सप्लेनेशन था ना वो हमें अब यूज करना पड़ेगा। आपके दिमाग के घोड़े दौड़ गए होंगे, आपने देखा कि ये जो 0.5% है वो हाई से लो लिक्विडिटी पर जाते हैं तो 0.5% एक्स्ट्रा रिटर्न मिलता है, यानी यहाँ हाई से लो में फिर जो 0.5% है वो तो लिक्विडिटी की वजह से होना चाहिए। इसका मतलब है कि डिफॉल्ट रिस्क की वजह से कितना रिटर्न होना चाहिए, 2%, राइट। तो यहाँ पर डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम कितनी आ जाएगी, 2% आ जाएगी। Estimate the default risk premium, the answer is 2%। Is that clear? कैसे निकाला समझ गए? Okay, C point, calculate upper and lower limits for the interest rate on investment 3 R three. Okay, तो दोस्तों हमें यहां पर यह बताना है कि ये जो इन्वेस्टमेंट नंबर 3 है आखिर इसमें हमें कम से कम कितना तो रिटर्न मिलना ही चाहिए और ज्यादा से ज्यादा कितना रिटर्न मिलना चाहिए। तो अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं और बताएं।
तो अब एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि इसकी मैच्योरिटी कितनी है, 7 इयर्स। ये इससे कम मैच्योरिटी वाले, ये इससे ज्यादा मैच्योरिटी वाले, राइट। तो 2 मिनट के लिए मैच्योरिटी के फैक्टर को हम इग्नोर करेंगे क्योंकि हम उस पर तो कुछ कर ही नहीं सकते, है ना। ओके, तो अब आप यहां पर आएंगे और जैसा आप बोले
Two point five four
लो तो है 2.5, राइट। लो 2.5 पता है आपने कैसे कर लिया कि फिर आपने बोला कि अरे ये तो बिल्कुल सेकंड के जैसा ही है, और क्योंकि ये बिल्कुल सेकंड के जैसा है except for the difference in maturity, तो कम से कम बॉस, कम से कम, कम से कम मुझे 2.5% रिटर्न चाहिए, मतलब चाहिए। और बाय चांस अगर 2.5 से कम मिला रिटर्न तो मैं तो फिर इसी पे ही चल जाऊंगा ना, क्योंकि ये भी लो लो है, ये भी लो लो है, तो फिर ये ज्यादा बढ़िया है फिर, है ना। तो कम से कम 2.5% तो रिटर्न चाहिए ही चाहिए, राइट। अब हायर अपर बैंड निकालना है हमें 4.5%, राइट।
four point five
कैसे पता कर लिया आपने 4.5%?
लो और माइनस कर लो माइनस
आपने देखा कि अब अगर मैं फोर्थ और फिफ्थ में जाऊं, है ना, तो फोर्थ और फिफ्थ से इसे कंपेरेबल बनाने के लिए या तो फोर्थ को सिलेक्ट करना है फिर फाइव को। वैसे ज्यादा सही कौन सा है, फोर्थ से कंपेयर करना। तो अगर मैं थर्ड और फोर्थ को कंपेरेबल बनाता हूं तो उसमें ये तो बराबर आ गया बॉस, डिफॉल्ट रिस्क तो बराबर आ गई, राइट। लेकिन हाँ, लिक्विडिटी रिस्क जो इसमें, लिक्विडिटी इसमें हाई है, इसमें हाई है, तो लिक्विडिटी रिस्क इसमें ज्यादा है, तो मुझे इतना रिटर्न तो मिलना ही चाहिए। पर ये इतना रिटर्न तो तब मिल रहा है जब इनकी रिस्क बराबर और यहां लिक्विडिटी हाई है। अरे बॉन्ड 3 तुम्हारी तो लिक्विडिटी लो है, तो मुझे तो ज्यादा चाहिए। कितना ज्यादा चाहिए? 0.5% जो लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम है, यानी मुझे कम से, मुझे ज्यादा से ज्यादा मतलब यहां पर कितना 4.5% मिलना चाहिए, राइट। 4.5 से ज्यादा नहीं मिलेगा आपको, इज that clear? नहीं तो फिर वो ओवर ज्यादा एक्सपेक्टेशन ऑफ रिटर्न हो जाएगी, ठीक है। So the band would be 2.5% to 4.5% उसके बीच में, राइट। मैच्योरिटी में सिंपल सा रूल रहता है, अगर कम रहती मैच्योरिटी तो मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम कम मिलती है। जितनी जल्द, मतलब इसको ऐसा समझो बेसिकली मैं आपको 2 साल में एक लोन का पैसा देने वाला हूं और एक 8 साल में, तो आप कहां ज्यादा सेफ फील करोगे?
तो फिर उसका इम्पैक्ट पड़ेगा ना सर
2 साल, राइट। तो उसका इंपैक्ट जो पड़ेगा वो कैसे पड़ेगा कि आप तो 2 पॉइंट, कितना सही पॉइंट बोला बंदे ने कि सर उसका इंपैक्ट तो पड़ेगा ना, हाँ तो पड़ी तो गया। 2.5 तो मिनिमम रिटर्न है जो आप मांगोगे, क्योंकि यहां मैच्योरिटी थोड़ी सी लॉन्गर है तो 2.5 से ज्यादा मांगोगे, पर 8 इयर्स वाले में जितनी प्रीमियम होगी इससे तो थोड़ा कम ही मांगोगे ना, तो इसलिए मैक्स टू मैक्स आप कितना मांग सकते हो 4.5, क्योंकि 4 तो यही दे रहा है, पर इसमें हाई लिक्विडिटी, आपकी लो लिक्विडिटी, चलो एक काम करो 0.5 एक्स्ट्रा रख लो, बस 4.5। और आपकी मैच्योरिटी तो कम है तो आप 4.5 से तो ज्यादा मांग ही नहीं सकते हो, थोड़ा सा और कम ही आपको मिलेगा। So the band would be 2.5 to 4.5%, ठीक है। चलिए fourth, the nominal risk free Rate is best described as the sum of the real risk free rate and a premium for expected inflation, right? क्योंकि जो नॉमिनल रहता है और रियल रहता है उसमें फासला सिर्फ किसका होता है, एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन का होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों अब आते हैं मेन हमारे कैलकुलेटर वाले पोर्शन पर, और कैलकुलेटर में हम सीखेंगे how to calculate future value, present value and so on. ये सारी चीजें हम कैलकुलेटर पर सीखेंगे, राइट। दोस्तों फ्यूचर वैल्यू को आप कैसे इमेजिन कर सकते हैं वो समझें। सपोज करें कि आज आप एक टू थाउजेंड डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, ठीक है, कितने ईयर्स के लिए, टू इयर्स के लिए, राइट। और ये जो रिटर्न है ये आपको कितना परसेंट, ये जो इन्वेस्टमेंट है आपको टेन परसेंट रिटर्न देगा। तो अब हमें देखना है कि आखिर ये टू थाउजेंड डॉलर्स कितने बन जाएंगे, ठीक है। अब अगर हम इसे यहां पर टाइमलाइन में देखेंगे तो दोस्तों टाइमलाइन में this is zeroth year, this is first year and this is second year, right. यहां पर आज हम कितना लगा रहे हैं, कितना है अपना इन्वेस्टमेंट आज, टू थाउजेंड डॉलर्स का हमारा इन्वेस्टमेंट है, राइट। सो टू थाउजेंड डॉलर्स का हम इनफ्लो कर रहे हैं, आउटफ्लो कर रहे हैं, आउटफ्लो कर रहे हैं, राइट। टू थाउजेंड डॉलर्स का आज हमारे पॉकेट से आउटफ्लो हो रहा है, ठीक है। हमें जो रिटर्न मिल रहा है वो कितना परसेंट मिल रहा है, टेन परसेंट रिटर्न हमें पर एनम मिल रहा है, मतलब टेन परसेंट हमें वहां पर फर्स्ट ईयर में भी मिलेगा और टेन परसेंट यहां पर भी मिलेगा। And now we have to calculate future value की आखिर हमें कितना रिसीव होगा। अब इसे कई तरीकों से किया जा सकता है। पहले मैं बिना आपको कोई फंक्शन यूज किए अपने अपना फाइनेंशियल कैलकुलेटर ही रखना, बट उसको as a normal calculator use करेंगे और देखेंगे। तो आपने टू थाउजेंड डॉलर लिया है ना, और टू थाउजेंड डॉलर लिखा आपने, अपना टू थाउजेंड डॉलर लिखा आपने, ओके। अब आप मल्टीप्लाई का बटन प्रेस करेंगे और वन पॉइंट वन जीरो कर देंगे, इक्वल टू प्रेस कर दीजिए, कितना हो गया टू थाउजेंड टू हंड्रेड, यानी two thousand dollar invested today at ten percent will become कितना ट्वेंटी टू हंड्रेड। लेकिन अभी हमारा इंतकाम पूरा नहीं हुआ है, फिर से मल्टीप्लाई का बटन प्रेस कीजिए और अगेन वन पॉइंट वन जीरो press कर दीजिए, इक्वल कितना आता है टू फोर टू जीरो, यानी two thousand dollar invested today will become two four two zero dollar at the end of second year. ये दोस्तों हमने नॉर्मल फंक्शन यहां पर यूज किया है, हमने कोई कैलकुलेटर का टाइम वैल्यू का फंक्शन यूज नहीं किया। अगर आपको टाइम वैल्यू का फंक्शन यूज करके सॉल्व करना है तो अब आपको कैसे करना पड़ेगा, ठीक है। एक चीज टाइम वैल्यू ऑफ मनी का जब आप क्वेश्चन करेंगे ना तो इन कैलकुलेटर्स में एक प्रॉब्लम है, ये तब तक चीजें याद रखते हैं जब तक आप इनको मैन्युअली भुला नहीं देते हो। नाउ द प्रॉब्लम इज कि कैलकुलेटर भूलते ही नहीं है। आप सीई ऑब्लिक सी का बटन दबाएंगे तो भी कैलकुलेटर भूलेगा नहीं, और अगर आप ऑन ऑफ कर देंगे तो भी ये भूलेगा नहीं।
यानी आपको एक्चुअली यहाँ पर ये वाला फंक्शन यूज करना पड़ेगा। कौन सा? क्लियर टीवीएम। ये एग्जाम में ध्यान रखना, नहीं तो आपने एक क्वेश्चन सॉल्व करा और उसके बाद दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करा तो पहले क्वेश्चन का भी सारा डेटा ले लेगा टाइम वैल्यू ऑफ मनी का, ठीक है, अनलेस आपने वो डेटा चेंज नहीं किया, नहीं चेंज करा वो पुराना डेटा लेकर सॉल्व कर देगा। तो आपको ये ध्यान रखना है, आपको क्लियर टीवीएम यानी clear time value of money करना है before doing any question in exam. कैसे करेंगे आपको आता है, सेकंड का बटन प्रेस करेंगे और क्लियर टीवीएम करेंगे, ठीक है। चलिए हाँ जी, अब इसी क्वेश्चन को अगर हम इस कैलकुलेटर से सॉल्व करना चाहें तो कैसे करेंगे, मेरे हिसाब से आपको पता है। हाँ जी, यहाँ पर ये जो सारे बटन्स हैं ना, ये हम, हम, ये हमें यूज करने टाइम वैल्यू ऑफ मनी में। तो चलो सबसे पहले क्या सेट करेंगे, एन। एन सेट कैसे करते हैं, पहले एन नहीं प्रेस करते हैं, पहले लिख दो भाई कितना एन है, कितना है एन, तो टू प्रेस करेंगे और एन का बटन प्रेस कर देंगे, ठीक है। ये समझ गया N is equal to two. हाँ, दूसरी चीज आई बाय वाई यानी इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट कितनी है, तो आप टेन लिखेंगे, कोई परसेंट वर्सेंट का सिंबल मत प्रेस करना, सीधे बस टेन लिखना और आई बाय वाई का बटन प्रेस कर देना। ये समझदार है कि आई बाय वाई परसेंट में ही होता है। ओके हाँ जी, प्रेजेंट वैल्यू कितनी है, तो अब आप टू थाउजेंड लिखेंगे, टू थाउजेंड लिखेंगे और पीवी का बटन प्रेस कर देंगे, ठीक है। ओके, टू थाउजेंड लिखा और पीवी का बटन प्रेस कर दिया। हाँ दोस्तों, पेमेंट हमारे क्वेश्चन में कुछ है या ऐसा कोई रेकरिंग तो कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं, तो ये जीरो होना चाहिए और ये एक्चुअली जीरो है क्योंकि हमने क्लियर कर दिया टाइम वैल्यू ऑफ मनी। मैं बता रहा हूँ यही चक्कर होता है, अगर प्रीवियस क्वेश्चन में आपने कुछ पेमेंट लिखा रहा ना तो ये याद रख लेता है और उसको भी यूज कर लेता है। तो before doing any question you have to make a habit of pressing this two key strokes, ठीक है। ओके हाँ जी, अब now what do we have to do, we have to compute future value. उसके लिए आप ये सीपीटी का बटन प्रेस करेंगे कंप्यूट, और फिर फ्यूचर वैल्यू का बटन प्रेस करेंगे and to your surprise you get the answer two four two zero. हालांकि ये जो आंसर आ रहा है किसमें आ रहा है, माइनस में आ रहा है, क्योंकि कैलकुलेटर में आपने जब प्रेजेंट वैल्यू लिखी थी तो कैसे लिख दी थी, प्लस में। प्लस में प्रेजेंट वैल्यू लिख दी थी तो कैलकुलेटर ने क्या मान लिया था, अच्छा अच्छा आज आपको पैसा मिल रहा है और आज मिल रहा है मतलब कल जाएगा, एग्जैक्टली। हाँ, आज जा रहा होता तो फिर कल मिलता। तो साइंस को हम इग्नोर करेंगे। आप अगर फिर भी साइन के बिल्कुल पक्के हैं तो फिर आपको प्रेजेंट वैल्यू लिखते वक्त क्या करना रहता, माइनस का साइन, लेकिन इतना एफर्ट कौन लगाएगा, राइट। कॉमन सेंस हमें तो हम फ्यूचर वैल्यू लिखते वक्त तो माइनस का साइन इग्नोर कर देंगे। Is that clear? तो do you get the same answer? Okay, अब देखो कितना आसान काम हो गया है इस कैलकुलेटर से। अगर आपको फिफ्थ ईयर की निकालनी फ्यूचर वैल्यू तो देखना आप सिंपल क्या करेंगे, फाइव का बटन प्रेस करें और एन प्रेस कर दीजिए। अब इसने कैलकुलेटर ने नंबर ऑफ ईयर्स कितना ले लिया, फाइव। बस कुछ भी नहीं बताना है इसको, आई बाय वाई ये पुराना ही ले लेगा, प्रेजेंट वैल्यू पुराना ही। सिंपल क्या करना है, कंप्यूट फ्यूचर वैल्यू करेंगे दोस्तों, compute future value. Do you get the answer? ये आ गई फ्यूचर वैल्यू, है ना, आ रहा है ना फ्यूचर वैल्यू। अच्छा आपने क्लियर कर दिया था, आपने नहीं क्लियर करा तो आंसर कितना आया, three two two one. Is that clear? Okay, तो ये ध्यान रखना कि वो क्लियर हमें जरूर करना है। और, अ, मतलब मैं जब खुद एग्जाम देता था तो मैं
क्लियर करने के बाद भी नहीं हो रहा है, मतलब आगे सुबह
क्लियर करने के बाद भी
क्लियर करने के बाद भी मतलब क्लियर के बाद फ्यूचर वैल्यू वापस करेंगे तो भी वो आंसर आ रहा है।
आपने क्लियर करा और फिर आप कंप्यूट फ्यूचर वैल्यू करें फिर भी आंसर दे रहा है, इम्पॉसिबल। देखो क्लियर ऐसे करना है, सेकंड का बटन प्रेस करा और एफवी कर दिया।
अरे वही तो किया हाँ। अब पहले क्लियर वर्क कर दिया सेकंड वर्क और क्लियर।
नहीं, क्लियर वर्क नहीं करना है, क्लियर टीवीएम करना है दोस्त। Clear work is a different thing.
Sir मैंने सेकंड का बटन दबाया, क्लियर टीवीएम भी कर दी।
Clear TVM कर दिया, हाँ।
अब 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 टाइम एम करूँ
अब कंप्यूट करो और फ्यूचर वैल्यू कर लो। आ, कुछ स्टूडेंट्स एक मिस्टेक कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं कि सेकंड का बटन प्रेस करने के बाद जो क्लियर टीवीएम करना है तो उसमें वो इस एरो का बटन प्रेस कर दे रहे हैं। नहीं नहीं, क्लियर टीवीएम करना है तो आपको एफवी का बटन प्रेस करना पड़ेगा, तो आपका टाइम वैल्यू ऑफ मनी का डेटा क्लियर होगा, राइट। ये सेकंड वाला जो बटन है वो इसके ऊपर जो लिखा है वो काम करता है। Is that clear? ठीक है, ओके। तो यहाँ पर जैसे ये बटन का सेकंड ये है, इस बटन का सेकंड ये है, इस बटन का सेकंड ये है, तो क्लियर टीवीएम के लिए आपको एफवी का बटन प्रेस करना पड़ता है, ठीक है। चलिए ओके, मतलब आप कर, आप करेक्ट बटन प्रेस कर रहे थे, है ना, और आपने इनकरेक्ट बटन प्रेस करा था तो इसलिए वो उसने भुला ही नहीं, राइट, आपने भुलाया ही नहीं उसको। Okay, so coming to our example दोस्तों, यहां पर आपको ये समझ में आ गया how to calculate the future value. Okay, इसी फ्यूचर वैल्यू को कैलकुलेट करने का मैं आपको कैलकुलेटर पर एक और तरीका बता रहा हूं, हालांकि उसे हमें जनरली यूज नहीं करना पड़ेगा। तरीका यह है कि जब आप फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला देखेंगे तो आपको क्या फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला याद है बचपन से? Future value is equal to present value into one plus R raise to the power N. अब यहां पर हमारा जो आर है वो basically I by Y is our, R तो मैंने आई बाय वाई लिख दिया, राइट। तो यहां पर प्रेजेंट वैल्यू कितनी है? 2000, 1 प्लस आई बाय वाई यानी कि 1.10, आई बाय वाई इस डेसिमल, क्योंकि इस फॉर्मूला में वो डेसिमल में आता है। रेस टू दी पावर कितना है ये? 2। तो हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं? पहले 2000 इंटू मत कर देना, पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है और ब्रैकेट की पावर सॉल्व होती है, राइट। तो पहले 1.10 रेस टू दी पावर क्या करना पड़ेगा? 2। अब 1.10 रेस टू दी पावर 2 इस कैलकुलेटर में वैसे नहीं होता है जैसे आप नॉर्मल कैलकुलेटर में करते हैं। नॉर्मल कैलकुलेटर में आप क्या करते हैं, करते जाना है ना, मेरे साथ प्रैक्टिस होगी ताकि पता चल जाए क्या नहीं हो सकता और क्या हो सकता है। आप 1.10 करेंगे, करा आपने 1.10, यस। नॉर्मल कैलकुलेटर में आप क्या करते हैं, मल्टीप्लाई का बटन प्रेस करते हैं और दनादन इक्वल टू करना शुरू करते हैं। यहाँ पे नहीं चलेगा वो, आपने मल्टीप्लाई प्रेस करा और इक्वल इक्वल करा, कुछ नहीं होने वाला, कुछ कुछ नहीं आ रहा, वही नंबर दिखेगा, है ना। यहां पर इस कैलकुलेटर में वो नॉर्मल कैलकुलेटर जैसा नहीं होगा। अभी भी आपकी स्क्रीन पर 1.1 ही दिख रहा है, हाँ, आपको 1.10 की पावर कितनी चाहिए? 2। तो आपको यहां पर ये वाला फंक्शन यूज करना पड़ेगा, ठीक है, y raise to the power x। आप इस बटन को प्रेस कर दीजिए। अभी तक आपकी स्क्रीन पर 1.10 दिख रहा था, आपने इस बटन को प्रेस कर दिया, ठीक है, है ना। अभी भी आपकी स्क्रीन पर 1.1 ही दिख रहा है, यानी y का डेटा 1.10 जा चुका। अब बस पावर में x डिफाइन करना है, तो अब आप यहां पर 2 प्रेस कर दीजिए और वो इतने में आंसर ही दे देगा आपको, इक्वल।
और इक्वल नहीं
1.21 आ गया है ना। 1.21 को जब हम मल्टीप्लाई कर लेंगे कैसे, 2000 से, so will get the same answer, right. अब क्योंकि ना यहाँ पर पावर 2 ही थी तो हम बजाय कि इस बटन को यूज करते हैं हम सीधे एक्स स्क्वायर भी यूज कर सकते थे, क्योंकि एक्स की सीधे पावर ही हमें 2 पर ले जाना है। 1.1 यानी 1.10 और सीधे एक्स स्क्वायर कर देंगे तो पावर 2 पर ले गया, आपको उसने फ्यूचर वैल्यू निकाल दिया। दोस्तों ये जो 1.21 आ रहा है ना, इसे हम टेक्निकली कहते हैं फ्यूचर वैल्यू फैक्टर। क्या कहते हैं इसे टेक्निकली? फ्यूचर वैल्यू फैक्टर, कि आज का एक रुपया दो साल बाद आखिर कितना बनेगा। तो today's 1 rupee will be equal to 1.21 rupee at the end of second year. Is that clear? तो आपको ये बटन भी यूज करना आ गया। हाँ, अगर हमें फिफ्थ ईयर का निकालना है तो इससे निकाल सकते हैं। 1.10 y की पावर x बटन प्रेस करा और अब 5 प्रेस कर दीजिए, इक्वल का बटन प्रेस कर दीजिए, इसने आपको फ्यूचर वैल्यू फैक्टर दे दिया 1.61 और उसको इंटू 2000 कर लीजिए, you will get the same answer. वो 3 2 जो आपने बताया था वो आंसर आ जाएगा। Is that clear? तो नॉर्मली हमारा यहां से काम हो जाएगा, बट ये भी हमारे पास एक तरीका है फॉर सिंपल केसेस। ठीक है, चलिए दोस्तों ये हमने सीखा how to calculate future value. I hope कि अब आप फ्यूचर वैल्यू किसी भी नंबर की किसी भी सिचुएशन में कैलकुलेट कर सकते हैं। Now let's talk about present value of a single sum. तो प्रेजेंट वैल्यू ठीक अपोजिट प्रोसेस होती है फ्यूचर वैल्यू निकालने की। यानी अभी हम क्या कर रहे थे, अभी हम ये मानकर चल रहे थे कि ये जो $2000 है ये हमारे पास अभी हैं और फ्यूचर में कितने बन जाएंगे। Now the situation has changed. अब ये जो $2000 हैं ये कहां पर हैं, फ्यूचर में रखे हैं। सपोज आपको सेकेंड ईयर के एंड में $2000 मिलने वाले हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि वो $2000 तो उस दिन मिलेंगे, आज इस $2000 की कीमत आखिर क्या है। ठीक है, so we have to, we have been given a discounting rate of 10%। Discount rate word भी यूज कर सकते हैं, कंपाउंड रेट वर्ड भी यूज कर सकते हैं, because compounding rate becomes a discounting rate at the time of calculating the present value. Interest rate word भी यूज कर सकते हैं, required rate of return word भी यूज कर सकते हैं, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट वर्ड भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, हाँ जी, we have to calculate the present value of dollar two thousand with that will be received in 2 years. I hope आपको पता है कि हमें क्या की स्ट्रोक्स प्रेस करने। कभी भी एक अच्छी आदत डाल लो, कैलकुलेटर करो उससे पहले सेकंड और एफबी का बटन प्रेस कर देना, नहीं तो वो पुरानी सारी चीजें याद रख लेता है। ठीक है, कर लिया हमने, ओके। बस अब हम डेटा डालेंगे। टू लिखकर क्या प्रेस कर देंगे, एन। 10 लिखकर क्या प्रेस कर देंगे, आई बाय वाई। ठीक, ठीक है। फिर प्रेजेंट वैल्यू हमें पता है या यही पता करनी है, यही पता करनी, तो अभी इसको पेंडिंग रखते हैं। पीएमटी तो कुछ है ही नहीं हमारे केस में, पेमेंट रेकरिंग। हाँ जी, और फ्यूचर वैल्यू कितनी है, तो 2000 लिखकर हम फ्यूचर वैल्यू प्रेस कर देंगे। हाँ जी, अब क्या करेंगे हम, compute present value and you get the present value, right? You get the same answer जो यहां पर लिखा हुआ है 1652.89 और क्या लिखा हुआ है, इग्नोर द साइन। वो सिंपल या तो आप उतनी मेहनत कर लो कि वहां पर प्लस माइनस लगाओ, ठीक है, आपको सिंपल अपोजिट साइन में आंसर मिलेगा। Is that clear? Okay.
दोस्तों मजे की बात यह है कि अब ये जो 1652.89 आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है ना, अभी भी दिख रहा है आपकी स्क्रीन पर 1652.89, आप एक काम कीजिए प्रेजेंट वैल्यू का बटन प्रेस कर दीजिए, तो कैलकुलेटर ने इसको ले लिया है किसमें, प्रेजेंट वैल्यू में, है ना। अब आप जीरो का बटन प्रेस कीजिए और फ्यूचर वैल्यू का बटन प्रेस कर दीजिए, यानी हमने फ्यूचर वैल्यू कितनी सेट कर दी, जीरो, यानी जो थी उसको भुला दिया। अब अगर आप कंप्यूट करते हैं फ्यूचर वैल्यू, आपका आंसर आ जाएगा टू थाउजेंड डॉलर। करके देख लो, आप करके देख लो, कंप्यूट फ्यूचर वैल्यू, राइट, क्योंकि जब इसकी प्रेजेंट वैल्यू ये है तो इसकी फ्यूचर वैल्यू है। बट एक और चीज बातों ही बातों में मैंने बता दी, अगर कोई आंसर आया हो और उसे रीयूज करना हो तो बस वो आंसर रहने दो स्क्रीन पर और प्रेजेंट वैल्यू का बटन दबा दो, प्रेजेंट वैल्यू में चला जाएगा, है ना। और दूसरा जो फ्यूचर वैल्यू हमने पहले से डाल रखा था टू थाउजेंड, उसको हटा दो, नया फ्यूचर वैल्यू वो हमें कैलकुलेट कर देगा, ठीक है। Okay, this is how we
के लिए पहले फ्यूचर वैल्यू हटानी पड़ेगी।
हटानी पड़ेगी, हाँ हाँ हाँ,
वन टू वो ऐसा नहीं कर सकते अपन।
हटा दो तो बेहतर है, नहीं भी हटाओगे तो वो करेक्ट आंसर दे देगा, क्योंकि आप उससे फ्यूचर वैल्यू पूछ रहे हो तो वो अपनी फ्यूचर वैल्यू वो इग्नोर कर देगा, है ना। ओके, हम्म, इसी क्वेश्चन को हम कुछ दूसरे तरीकों से भी कर सकते हैं, दूसरे तरीके क्योंकि हम पहली बार समझ रहे हैं इसलिए दूसरे तरीके समझ लीजिए, राइट। दोस्तों फ्यूचर वैल्यू का ये फॉर्मूला तो आपको सबको पता है, future value is equal to this. अब इसी से डिराइव हो जाता है अपना प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला, राइट। प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला सिंपल हम कैसे लिख सकते हैं, ये जो आई बाय वाई का पावर एन है उसको यहाँ पर डिनोमिनेटर में ले आएँगे। ओके, तो अब जरा मुझे इस पर डेटा फिट करवाइए। Present value is equal to two thousand divided by one point one की पावर कितना, टू। ओके, अब इसे कैसे सॉल्व करते हैं वो हम समझते हैं, ठीक है। आ गए कैलकुलेटर में। ऑब्वियस, ऑब्वियस सी बात है कि पहले हमें डिनोमिनेटर सॉल्व करना रहेगा। ओके, कैसे सॉल्व करेंगे मेरे हिसाब से कुछ कुछ आप भी समझ पा रहे हैं। वन पॉइंट वन कर लिया हमने इतना, हाँ जी, एक्स स्क्वायर कर दें, और अगर उससे ज्यादा पावर हो, दो से ज्यादा पावर हो तो फिर y की पावर x वाला बटन यूज करके फिर अगर फाइव हो फाइव लिखकर इक्वल करेंगे। हाँ, अभी आपने एक्स स्क्वायर करा तो ये आ गया one point two one. But the point is कि वन पॉइंट टू वन जो आंसर आया वो आपकी स्क्रीन पर है, बट ओरिजिनल कैलकुलेटर में वो डिनोमिनेटर में है, तो हमें इसे डिनोमिनेटर में लाना पड़ेगा। अब आपका जो साधारण कैलकुलेटर होता है इसे वैसा ना चलाए। साधारण कैलकुलेटर में मैं बताता हूं आप क्या करते हो, आप डिवाइड इक्वल टू का बटन प्रेस करो। अब आप यहां करोगे डिवाइड इक्वल टू तो कुछ नहीं होगा, करके देख लो आप, डिवाइड इक्वल टू करके देख लो, देखो सारे शौक आज पूरे हो जाए। डिवाइड कुछ नहीं हो रहा है, हाँ, तो ये जो नंबर आ रहा है ना स्क्रीन पर आपके वन पॉइंट टू वन जो नंबर आ रहा है यहाँ पर स्क्रीन पर, इसे हमें डिनोमिनेटर में लाना है। तो ये वाला बटन यहाँ पर जब स्पेसिफिकली दे रखा है तो हमें वो शॉर्टकट यूज करने की जरूरत नहीं, सीधा वन बाय एक्स प्रेस कीजिए तो वो पॉइंट एट और कुछ आ गया है ना। वो उसने क्या कर लिया, सिंपल वन डिवाइडेड बाय one point two one कर दिया है ना, पॉइंट एट और कुछ आ गया, उसे मल्टीप्लाइड बाय कितना कर लेंगे टू थाउजेंड, तो you will get the same answer जो आ रहा था one six five two point eight nine. Is that clear? ठीक है, यही प्रोसेस यहां पर दे भी रखी है, ठीक है, ओके। <clears throat> दोस्तों हमने दो चीजें सीख ली, एक तो how to calculate future value and then how to calculate present value. अब हम तीसरा एस्पेक्ट समझेंगे एंड that is annuity. तो एन्युइटी के बारे में मैं समझाऊं उसके पहले एन्युइटी खुद क्या होती है वो मैं आपको बता देता हूं, किसे एन्युइटी कहते हैं। दोस्तों हम एलआईसी की प्रीमियम पे करते हैं, घर पे पापा ने उनका लाइफ इंश्योरेंस करवा रखा और वो उसकी प्रीमियम पे करते हैं। सपोज करो कि वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज की हर साल प्रीमियम पे करते हैं, कुछ सालों से पे करते चले आ रहे हैं और कुछ और सालों तक पे करते चले जाएंगे। तो अगर हम कोई सा ऐसा कैश आउटफ्लो कर रहे हैं या कैश इनफ्लो कर रहे हैं जो इक्वल अमाउंट है हर बार, जो कैसा है इक्वल अमाउंट है हर बार, और जो टाइम गैप है between any two consecutive payments वो भी इक्वल है, तो फिर ऐसे कैश फ्लो स्ट्रीम को हम क्या कहते हैं, एन्युइटी कहते हैं, राइट। यानी सरल शब्दों में अगर मैं यहां पर एक ऐसा पेमेंट स्ट्रीम बनाऊं, zeroth year, first year, second year and third year, और मैं यहां पर हर जगह पर 2000, 2000, 2000 लिख दूं, it will qualify as an annuity, right. अब मैं यहां पर फोर्थ ईयर लिख देता हूं और मैं फिफ्थ ईयर लिख देता हूं, और मैं यहां पर भी 2000 और 2000 लिख देता हूं, ये भी क्या है, एन्युइटी, राइट। लेकिन जैसे ही मैंने यहां पर 3 करा, खत्म, ये एन्युइटी नहीं है, क्योंकि एन्युइटी की डेफिनेशन है कि हर बार अमाउंट कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए, और यहां पर अमाउंट सेम नहीं है। सेकेंड सिचुएशन, मैंने यहां से हटा ही दिया और अब बोला देखो ना हर बार जब भी पेमेंट है तो 2000 ही, अभी भी एन्युइटी नहीं है क्योंकि जो टाइम गैप है between any two consecutive payment वो सेम होना चाहिए। अब यहां तो वन वन ईयर का गैप है लेकिन यहां पर 2 ईयर का गैप है, again it doesn't qualify as an annuity, right. Annuity means equal amount each time and equal time gap between any two consecutive payment, then only it will be classified as an annuity. Sir अगर वो एन्युइटी नहीं हुई तो फिर क्या, कैसे करेंगे? तो फिर किसी दूसरे तरीके से करेंगे, बट उस केस में एन्युइटी का फंक्शन नहीं चलेगा, ठीक है, ओके। तो दोस्तों इंटरेस्ट रेट तो सेम होनी चाहिए ऑब्वियसली। दोस्तों ये हमने देखा कि किस तरीके से एक एन्युइटी कहलाती है। अब दो तरह की एन्युइटी होती है, एक होती है ऑर्डिनरी एन्युइटी और एक होती है एन्युइटीज ड्यू। क्या आपने इसके पहले कभी पढ़ रखा है ऑर्डिनरी एन्युइटी और एन्युइटीज ड्यू क्या होती है? ओके, सपोज करें कि बीमा एजेंट, इंश्योरेंस एजेंट आया और उसने हमारा इंश्योरेंस किया। इंश्योरेंस अगर हमने आज करवाया लेकिन उसकी जो पहली किश्त है, पहली प्रीमियम है, वह हमें आज नहीं देनी, हमें कब देनी है? फर्स्ट पीरियड के एंड में। दूसरी किश्त कब देनी? सेकंड पीरियड के एंड में। तीसरी इंस्टॉलमेंट कब देनी? थर्ड पीरियड के एंड में। तो अगर इंस्टॉलमेंट का पेमेंट कब हो रहा हो? पीरियड के एंड में, फर्स्ट पीरियड के एंड में, सेकंड पीरियड के एंड में, थर्ड पीरियड के एंड में, then it is called as an ordinary annuity. यानी कि यहां जो आपको ये कैश फ्लो पैटर्न दिख रहा है, आपको क्या लगता है ये ऑर्डिनरी एन्युइटी है? जी हां, क्योंकि यहां पर जो पहला पेमेंट है, पहला कैश फ्लो है, वो कब हो रहा है? फर्स्ट ईयर के एंड में। सेकंड कैश फ्लो कब हो रहा है? सेकंड ईयर के एंड में। और थर्ड कैश फ्लो कब हो रहा है? थर्ड ईयर के एंड।
लेकिन आपको पता होगा कि जब हम इंश्योरेंस करवाते हैं तो इंश्योरेंस कंपनी एक साल वेट नहीं करती पहली प्रीमियम आने का। इंश्योरेंस करवाते ही हमें इमीडिएटली प्रीमियम देनी पड़ती है। तो इंश्योरेंस कंपनी क्या कहती है, पहले साल की जो किश्त है वो पहले साल के अंत में नहीं लेंगे। फर्स्ट ईयर की इंस्टॉलमेंट हम आपसे फर्स्ट ईयर के बिगिनिंग यानी प्रैक्टिकली जीरो ईयर के पर ही ले लेंगे। जो सेकेंड ईयर की इंस्टॉलमेंट आएगी उसके लिए वेट नहीं करेंगे सेकेंड ईयर के एंड का, एडवांस में आपको जमा करनी पड़ेगी किश्त। और जो थर्ड ईयर की इंस्टॉलमेंट है वो आपको थर्ड ईयर के बिगिनिंग यानी प्रैक्टिकली सेकेंड ईयर के एंड पर पे करनी पड़ेगी। तो अगर ऐसा कैश फ्लो पैटर्न है यानी कि ऐसी एन्युइटी है जहां पर अमाउंट बिगिनिंग में ड्यू हो रहे हैं, then it is called as annuity due. Is that clear? इसे हम एन्युइटी ड्यू भी कह सकते हैं या एन्युइटी एट द बिगिनिंग भी कह सकते हैं। सर ये बिगिनिंग में कब होगा और एंड में कब होगा हमें कैसे पता चलेगा? अगर क्वेश्चन साइलेंट हो तो by default it's an ordinary annuity और उन्होंने बोला कि नेक्स्ट फाइव इयर्स तक आपको टू थाउजेंड पे करने हैं या मिलेंगे, मतलब वो नेक्स्ट फाइव इयर्स के ईयर एंड पर पे करने हैं या फिर मिलेंगे। अगर वो स्पेसिफिकली बोले कि amounts are receivable at the beginning of the corresponding years या फिर it's a case of an annuity due, तो फिर अमाउंट कब ड्यू हो जाते हैं? बिगिनिंग में ड्यू हो जाते हैं। क्या दोनों एन्युइटीज की present value future value same आएगी या डिफरेंस आ जाएगा? डिफरेंस आ जाएगा, राइट। तो अब सबसे पहले हम सीख रहे हैं how to calculate future value of an ordinary annuity. चार चीजें सीखेंगे, how to calculate future value of an ordinary annuity, फिर सीखेंगे how to calculate present value of an ordinary annuity, फिर उसके बाद एन्युइटी ड्यू पर जाएंगे और सीखेंगे how to calculate future value and then will learn how to calculate present value. ठीक है, ओके। क्वेश्चन is कि सर ये एन्युइटी ड्यू का एग्जाम्पल क्या है? तो सॉरी एन्युइटीज के एग्जाम्पल क्या है? तो आपकी लाइफ इंश्योरेंस की जो प्रीमियम है वो क्या है? एन्युइटी का एग्जाम्पल। या फिर हो सकता है कि आपने कोई जिम ज्वाइन करी हो और जिम का में आप पेमेंट कर रहे हैं मंथली, सपोज करो कि आपका टू थाउजेंड रुपीज का हर महीना जिम का फीस लग रहा है, two thousand, two thousand, two thousand, again it is an example of an annuity, right. कुछ कहना चाह रहे हो?
सर बैंक में जो आरडी होता है।
बैंक में जो आरडी होता है यानी रिकरिंग डिपॉजिट होता है, पोस्ट ऑफिस में जो रिकरिंग डिपॉजिट होता है, it is again an example of an annuity, right. या फिर जो पेंशन हमें मिलती है, pension is again an example of an annuity. Obviously the assumption is कि every time we receive the same amount, right. तो पेंशन भी क्या होता है कि एग्जांपल होता है, राइट। या फिर स्कूल फीस, अगर आपने देखा होगा स्कूल में जो क्वार्टरली फीस ली जाती है वो मोर और लेस अमाउंट सेम रहता है, again it's an example of an annuity. तो एन्युइटी के बहुत सारे एग्जांपल्स बन सकते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं दोस्तों आखिर इन एन्युइटीज की फ्यूचर वैल्यू और एन्युइटीज की प्रेजेंट वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेट करने के हमारे पास दो तरीके हैं। पहला तरीका, सिंपल तरीका यह है कि भूल जाओ कि ये कोई एन्युइटी है, मत मानो आपकी एन्युइटी, आप तो मानो कि हे टू थाउजेंड तुम एक सिंगल अमाउंट हो, नेक्स्ट 2000 तुम भी एक सिंगल अमाउंट हो और नेक्स्ट 2000 तुम भी एक सिंगल अमाउंट, because annuity यानी क्या, जो सिंगल अमाउंट है उसका एक सीरीज है। हमने नहीं माना कि एन्युटी, हम भूल गए, हमें मालूम ही नहीं कि एन्युटी का क्या कॉन्सेप्ट है। तो ये 2000 है, ये 2000 है, 2000 है। And what do we have to do, we have to calculate future value, which means कि हमें ये बताना है कि आखिर इस पॉइंट ऑफ टाइम पर इस पूरे सीरीज ऑफ कैश फ्लो की इस पॉइंट ऑफ टाइम पर आखिर क्या वैल्यू है। कॉमन सेंस से निकाल सकते हैं, अपने फाइनेंशियल कैलकुलेटर से निकाल सकते हैं। यस, क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस वन, इस 2000 को उठाना पड़ेगा और इसको यहां पर लेकर आना पड़ेगा। ठीक है, चलिए तो इस 2000 को हम यहां पर लेकर आते हैं। अब ध्यान देना यार, इस 2000 को हम यहां पर कैसे लाएंगे, अपने फाइनेंशियल कैलकुलेटर से यहां पर लेकर आते हैं। ठीक है, हालांकि एन्युटी का एक डायरेक्ट फंक्शन है, लेकिन इस प्रोसेस से सीखेंगे तो ज्यादा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी रहेगी। ओके दोस्तों, मेरे पास भी मतलब ये यहाँ पर कैलकुलेटर है, तो मैं भी चाहूं तो आपके सामने मतलब यहाँ पर अभी कैलकुलेशन कर सकता हूँ। ओके, तो <laughs> यहाँ पर ये रहा दोस्तों कैलकुलेटर, तो मैं भी यहाँ पर कैलकुलेशन कर सकता हूँ, बट I hope कि वो जो मैं आपको कैलकुलेटर का बस इमेज डिस्प्ले कर रहा हूँ उससे आपको चीजें समझ में आ रही है, राइट। तो आ, कितने की फ्यूचर वैल्यू निकालनी थी हमें, 2000। तो मेरी एक बहुत अच्छी आदत है, मैं सेकंड का बटन प्रेस कर देता हूँ और एफवी का बटन प्रेस कर देता हूँ। ओके, मैंने लिखा यहाँ पर 2000 और 2000 लिखकर मैंने लिख दिया, अच्छा कौन सा बटन प्रेस करूंगा, चलो 2000 लिखकर प्रेजेंट वैल्यू। मैं सिर्फ उस एक सिंगल 2000 की फ्यूचर वैल्यू निकालना चाह रहा हूं, तो उस 2000 को मुझे प्रेजेंट मानना पड़ेगा। प्रेजेंट एक सिंगल 2000 की मैं फ्यूचर में वैल्यू निकालना चाह रहा हूं ना, तो वो तो, अ, एन्युटी हुआ ही नहीं, मैं तो 2000 की फ्यूचर वैल्यू निकालना चाह रहा हूं, राइट। नंबर ऑफ ईयर्स कितने लिखेंगे ये सही सही बता दो, 3 या फिर 2 या फिर 1।
End of the year.
Okay, तो मैं एक काम करता हूं, आपके सामने वो पैटर्न, अ, डिस्प्ले कर देता हूं। हम्म, तो यहां पर ये था वो हमारा कैश फ्लो पैटर्न, 2000 और 2000 की हमें फ्यूचर वैल्यू यहां निकालनी है। तो आपने वहां पर 2000 तो लिख दिया, क्योंकि जब आप इस पूरे पर्सपेक्टिव में देखेंगे तो 2000 फ्यूचर या 2000 तो प्रेजेंट है, जो हम पाना चाह रहे हैं उसके मुकाबले तो प्रेजेंट है ना। तो आपने 2000 लिख दिया प्रेजेंट वैल्यू में। Now my question to you is कि n is equal to कितना लिखेंगे? N is equal to correct answer is 2, क्योंकि आप कहां पर हैं अभी फर्स्ट ईयर में और आपको जाना कहां है थर्ड में। तो फर्स्ट से थर्ड तक की दूरी कितनी होती है, जस्ट 2 इयर्स। अगर यही अमाउंट 0 पर पड़ा हुआ होता और हमें थर्ड की फ्यूचर वैल्यू निकालनी होती तो कितना लिखते हैं, 3। अभी जब है ही फर्स्ट पर और हमें यहां जाना है तो n is equal to कितना लिखेंगे, 2। तो आप कैलकुलेटर में 2 लिखें और n का बटन प्रेस कर दीजिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट दोस्तों 10% लेकर चलेंगे, हाँ जी। तो अब आप 10 लिखने के बाद आई बाय वाई प्रेस कर लेंगे, ठीक है, दैट्स इट, है ना। अब पीएमटी तो कुछ है ही नहीं। कंप्यूट फ्यूचर वैल्यू बताएंगे दोस्तों कितनी आती है, 2420, यानी इस 2000 की फ्यूचर वैल्यू 2420। ओके, अब हमें इस 2000 की फ्यूचर वैल्यू निकालनी, तो अपन एक काम करते हैं, टाइम वैल्यू ऑफ मनी की बजाय सीधे ही निकाल लेते हैं ना, ये तो पता ही है ना। 2000 लिखो और इंटू 1.10 कर लो, क्योंकि एक ही बार तो यहां लाना है। कितना होता है? डबल टू डबल जीरो। और ये जो 2000 है तो है ही थर्ड ईयर में, तो इसकी तो फ्यूचर वैल्यू 2000 होगी। जब हम इन तीनों को सम अप कर लेंगे, आप इन तीनों को सम अप कर लीजिए, do you get the same answer 6620, is that clear? तो एन्युटी को हम तोड़कर भी इंडिविजुअल अमाउंट को भी वहां ले जाएं और फिर बाद में उनको सम अप कर लें तो we get the same answer. ये प्रोसेस भी वहां पर नोट्स में दी हुई है। बट दोस्तों अगर यही यहां पर 3 इयर्स की जगह 10 इयर्स होते तो आखिर हम कब तक करते? तो इसके लिए हमारे कैलकुलेटर में फंक्शन है कि आप एन्युटी का directly future value present value निकाल सकते हैं। दोस्तों शुरू करते हैं, सेकंड का बटन प्रेस करेंगे और एफवी का बटन प्रेस करेंगे, इससे क्लियर टीवीएम हो जाएगा। ओके, तो हम्म, अब यहां पर नंबर ऑफ ईयर्स कितने डालेंगे, where n means number of payments. So how many payments are there? There are 3 payments, 3 और n, ठीक है, 3 प्रेस करा और n प्रेस करा। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है? 10 प्रेस करा और I by Y press करा। क्या प्रेजेंट वैल्यू कुछ भी है? नहीं है, कुछ भी नहीं। प्रेजेंट वैल्यू जीरो ईयर पे तो कुछ भी नहीं है, उसको छोड़ दो, वो ऑटोमेटिकली जीरो है। अब आपको पीएमटी यानी पेमेंट, यहां पर पेमेंट का मतलब होता है रेकरिंग पेमेंट, तो रेकरिंग पेमेंट कितना है? 2000, तो 2000 लिखकर हम पीएमटी का बटन प्रेस कर देंगे, ठीक है, करा हमने। Compute future value, to your surprise you get the same answer 6620, is that clear? ठीक है, ये निकल गई फ्यूचर वैल्यू, है ना। उसने बैकग्राउंड में क्या करा, उसने इंडिविजुअली सबकी फ्यूचर वैल्यू निकाल दी और समाप्त कर लिया, है ना। This is how we calculate future value. अब अगर यही हमें fourth year, fifth year, sixth year, seventh year, eighth year भी दिया हो और हर बार 2000, 2000, 2000, 2000 हो, हम सेम फंक्शन यूज कर सकते हैं। हमारा पेमेंट तो 2000 ही रहेगा, आई बाय वाई भी 10 ही रहेगा, बस एन की वैल्यू चेंज हो जाएगी, है ना। एन की वैल्यू सपोज करो कि 10 है तो आप 10 लिखो, एन लिखोगे और कंप्यूट फ्यूचर वैल्यू कर लोगे, you will get the answer की टेंथ ईयर के एंड में आखिर इस सीरीज ऑफ कैश फ्लो की फ्यूचर वैल्यू क्या है। क्या है, क्लियर है सबको, राइट? और आप चाहो तो उस आंसर को मैन्युअली एक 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 को वहां ले जाकर समअप करके भी वेरीफाई कर सकते हो, जो आप करोगे नहीं। ओके दोस्तों, ये हमने सीखा how to calculate future value of an annuity, right? Sir sir ये फ्यूचर वैल्यू का फंक्शन ऑफ एन एन्युटी कहाँ काम में आता है? सपोज करें दोस्तों कि आपने, आपके पास कोई एजेंट आया और उसने आपको प्रॉमिस करा कि आप मुझे हर साल 2000 दीजिए, कब तक? टेंथ ईयर तक, और मैं आपको 10% रिटर्न दूंगा। तो now you would be interested in knowing how much I am going to get at the end of tenth year. How would you calculate? You will simply pick up your financial calculator, n is equal to कितना सेट कर दोगे? 10, I by Y 10, प्रेजेंट वैल्यू तो कुछ है ही नहीं, PMT 2000, compute future value, that's it. He will be shocked, यार बंदा सीधे फ्यूचर वैल्यू निकाल, राइट। अब अगर फ्यूचर वैल्यू वो आ जाती जो वो प्रॉमिस कर रहा है तो, तो हम बोलेंगे ठीक है आप सही प्रॉमिस कर रहे हो कि हमें 10% रिटर्न मिल रहा है। अगर हमारा कैलकुलेटर फ्यूचर वैल्यू कम बता रहा है, नहीं हमारा कैलकुलेटर फ्यूचर वैल्यू ज्यादा बता रहा है और वो बंदा कम बोल रहा है, हम क्या बोलेंगे बॉस 10% रिटर्न का जो आप हमें वादा कर रहे हो ना, ये वादा झूठा है, इससे 10% रिटर्न नहीं बन रहा है, क्योंकि 10% रिटर्न पर तो फ्यूचर वैल्यू इतनी आती है और आप तो यहाँ पर लिखकर इतनी देर, राइट। तो यहाँ पर ये फंक्शंस वहां पर काम में आते हैं, ठीक है। अब सेकेंड एस्पेक्ट हम समझते हैं how to calculate present value of an annuity. मुझे नहीं लगता है कि मुझे आपको समझाना पड़ेगा how to calculate present value of an annuity, right. Again दोस्तों आप उसे इसी तरीके से इमेजिन करेंगे, है ना। अब हम इसे अगेन दो तरीके से करते हैं, पहले तो अपने डायरेक्ट वाले कैलकुलेटर वाले तरीके से कर लेते हैं। आप एक काम करो, अभी आप ये सेकंड और टीवीएम और क्लियर टीवीएम करो ही मत। कर दिया क्या? कर दिया तो बहुत बढ़िया, नहीं करा तो आप ऐसा भी कर सकते हो, हालांकि मैं खुद रिकमेंड नहीं करता हूं, पर उसमें क्या फिर सब ध्यान रखना पड़ता है कि मैंने क्या क्या डेटा डाल रखा और क्या बाकी। जिसने नहीं करा वो सिंपल पता है क्या करो, आपने एन टेन तो सेट नहीं कर दिया था, कर दिया था, कर दिया था, N N is equal to ten करा था क्या?
कर दिया
क्लियर कर दिया टीवीएम, चलो फिर बहुत बढ़िया, क्लियर कर दिया तो ये सबसे बेस्ट है। और एग्जाम में मैं खुद भी हूं तो मैं ऐसा चांस नहीं लूंगा कि थोड़ी कलाकारी, उसके भी मैं बोलूंगा बॉस क्लियर, नई घोड़ी नया दाम, स्क्रैच से शुरू करें। चलिए सो अब आप 3 लिखेंगे और एन लिख देंगे, 10 लिखेंगे और आई बाय वाई कर देंगे। प्रेजेंट वैल्यू हमें पता ही है, यही पता करनी है, यही पता करनी है। पेमेंट कितना सेट कर देंगे तो 2000 लिखेंगे और पीएमटी का बटन प्रेस कर देंगे और फ्यूचर वैल्यू ऑटोमेटिकली कुछ नहीं छेड़ोगे तो जीरो ही रहेगी। कंप्यूट प्रेजेंट वैल्यू कितना आता है आंसर?
Four nine seven three.
4973.70, ठीक है। इस आंसर को अगर हमें वेरीफाई करना हो तो देखिए हम कैसे वेरीफाई कर सकते हैं। इस 2000 की हम 1 ईयर की डिस्काउंटिंग करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। इस 2000 की हम 2 इयर्स की डिस्काउंटिंग करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, और इस 2000 की हम 3 इयर्स की डिस्काउंटिंग करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। एक बार इसे भी हम कर ही लेते हैं। तो आप एक काम कीजिए, कैलकुलेटर पर आइए और सेकंड और ये एफ ई ए तो कर ही देना है ना। चलिए सीई कर दीजिए, क्लियर वर्क कर दीजिए, सारी चीजें जीरो पर आ गई। हाँ, अब आप 2000 लिखें और डिवाइड का बटन प्रेस करें और 1.1 कर दें, इक्वल टू कितना आ रहा है स्क्रीन पर, 18, ये है ना। अब, अब कुछ भी क्लियर मत करना है ना। 1818 जो है वो उस 2000 की प्रेजेंट वैल्यू आ गई। इस 2000 की एक साल की डिस्काउंटिंग करनी है, दो साल, दो साल, जिसमें से एक साल की डिस्काउंटिंग करेंगे तो 1818 तो आएगा ही आएगा। डिवाइड बाय इसी नंबर को 1.10 और कर दीजिए और इक्वल प्रेस कर दीजिए, कितना आता है 1652। और इस 2000 की 3 इयर्स की डिस्काउंटिंग करनी है तो दो बार की डिस्काउंटिंग की तो वैल्यू ही पता है 1652, एक बार और फर्दर डिस्काउंट कर दो, डिवाइड बाय 1.10, कितना आ रहा है 1502 पॉइंट कुछ आया, राइट। जब आप इन तीनों नंबर्स को प्लस कर लेंगे, करके देख लीजिए दोस्तों, ये आंसर आ जाएगा, फ्रैक्शनल डिफरेंस आ सकते हैं।
1502, 1652 और 1818 को प्रेस करेंगे, प्लस करेंगे तो ये आ जाएगा आंसर, ठीक है। ओके, अभी तो मैंने क्या करा कि मैंने आपको वही एक जो नंबर था उसी को रीयूज करवाया, फिर से रीयूज करवाया। अगर आपको अफ्रेश करना होता, सपोज करो कि इस 2000 की फ्रेश आपको प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो आप कैसे करते हैं? 2000 डिवाइड बाय 1.10 की पावर कितनी मान लेते हैं? 3, और उसको यहां पर कैसे करते हैं? 1.1 फिर y to the power x 3, ये आ गया 1.10 की पावर 3 का आंसर, 1.331 ऐसा कुछ आ गया। हाँ, अब ये जो है, ये पावर जो है वो तो डिनोमिनेटर में है ना, तो कौन सा बटन प्रेस करेंगे? 1 बाय एक्स, तो ये इन्वर्स कर देता है उस नंबर को, ठीक है। और बस अब मल्टीप्लाइड बाय 2000 कर लीजिए तो आपका सेम आंसर आ जाएगा 1502 पॉइंट कुछ। Is that clear? ठीक है, तो थोड़ा सा फैमिलियरिटी बननी चाहिए हमारी कैलकुलेटर से। ओके दोस्तों, हमने दो चीजें सीख ली हैं। कौन सी दो चीजें सीख ली? एक तो हमने ये सीख लिया how to calculate future value of an annuity and how to calculate present value of an annuity. एक बहुत खास बात की और मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। आप और मैं अभी कौन सी एन्युटी की बात कर रहे हैं? ऑर्डिनरी। तो जो भी मैं शब्द बोलूंगा वो ऑर्डिनरी एन्युटी के लिए ही होंगे, ठीक है। ऑर्डिनरी एन्युटी की जब हम फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो वो फ्यूचर वैल्यू चौथे साल की होती है या जब एकदम आखिरी पेमेंट मिला है उसी वक्त की फ्यूचर वैल्यू होती है।
उसी वक्त उसी वक्त।
तो ये ध्यान रखना, जब आप future value of an annuity calculate करते हो, future value of an ordinary, तो वो किस पॉइंट ऑफ टाइम की फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट होती है? जो सबसे आखिरी एन्युटी होती है उसी वक्त की वो फ्यूचर वैल्यू होती है, ठीक है। जब आप प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करते हो कहानी बदल जाती है। तो जो आपका सबसे पहला पेमेंट होता है ना, उस दिन की नहीं निकलती प्रेजेंट वैल्यू, जीरोथ ईयर की। यानी इसको टेक्निकली कहें तो जो सबसे पहला पेमेंट है उससे एक पीरियड पहले की प्रेजेंट वैल्यू निकलती। Is that clear? बस इस फैक्ट को ध्यान रखें क्योंकि आगे जाकर काम में आएगा। हाँ, so to sum up, future value of an ordinary of an ordinary annuity calculate करते हैं तो जब आखिरी पेमेंट है तभी फ्यूचर वैल्यू निकलती है। पर जब हम प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो जो पहला पेमेंट है वहां की प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकलती, उससे एक पहले, जीरोथ ईयर वर्ड थोड़ा गलत हो जाएगा, उससे एक पहले की प्रेजेंट वैल्यू निकलती है और वो एक पहला जीरोथ ही होता है। Is that clear? ये क्लियर है आपको? चलो दोस्तों, अब हम यहां पर Again present value of an ordinary annuity ही अभी निकाल रहे हैं। अगेन हम क्या सीख रहे हैं, how to calculate present value of an ordinary annuity. लेकिन ये एन्युटी जो है वो पहले पीरियड से शुरू नहीं हो रही है, वो पहले पीरियड के बाद से शुरू हो रही है। इसका सरल शब्दों में मतलब ये है कि आपने आज किसी के साथ एग्रीमेंट तो कर लिया, लेकिन आप जो किश्तें पे कर रहे हो वो फर्स्ट पीरियड के एंड से पे नहीं कर रहे हो। ऐसा होता है लोन के केस में भी, जब बैंक आपको लोन देती है ना तो कुछ वो आपको मॉरिटोरियम पीरियड देती है कि आपको इतने अगले तीन चार महीने तक किश्तें चुकाने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ उसके बाद से आपको किश्त चुकानी पड़ेगी। तो सपोज करो कि हमने बैंक से कुछ लोन लिया और बैंक का कहना है कि आपकी इतनी किश्त बनेगी, इतनी इंस्टॉलमेंट बनेगी, बट आपको फर्स्ट ईयर के एंड से शुरू नहीं करनी, तीन साल का तो कूलिंग पीरियड है, यानी first year, second year, third year there will be no instalment. आपकी पहली इंस्टॉलमेंट ही कहां होगी, फोर्थ ईयर पर, ठीक है। तो फिर उस केस में present value of an annuity कैसे कैलकुलेट करते हैं वो अब हम सीख रहे हैं, राइट। इसे दोस्तों हम डेफर्ड एन्युटी भी कहते हैं। कौन सी एन्युटी? डेफर्ड एन्युटी, जो कुछ डेफरमेंट के बाद, कुछ विलंब के बाद, कुछ डीले के बाद शुरू हो रही है। क्वेश्चन पढ़ेंगे दोस्तों। What is the present value of a four hundred dollar end of year payments? कितने का पेमेंट है? हंड्रेड डॉलर का। कब हो रहा है? एंड ऑफ द ईयर में। एंड ऑफ द ईयर पर पेमेंट हो रहा है, मतलब it's a case of an ordinary annuity, right. और कितने पेमेंट्स है? There are four payments. If the first payment is to be received three years from today, तो जीरो इज टुडे। पहला पेमेंट कब मिलेगा? फर्स्ट ईयर के एंड पर मिलेगा? नहीं। सेकेंड ईयर के एंड पर मिलेगा? नहीं। Is to be received three years from today, तो आज से तीन साल बाद, ये एक साल, ये दो साल, ये तीन साल, पहला पेमेंट कब मिलेगा? यहां पर। और फिर ये पेमेंट कितनी बार मिलेंगे? चार बार, right. What is the present value? And now we have to calculate present value. इस बार ध्यान रखना रेट चेंज होकर कितनी हो गई है? नाइन परसेंट, ठीक है। अब दोस्तों हमारा ये जो फाइनेंशियल कैलकुलेटर, इसमें इतनी शक्ति नहीं है कि ये आपको सीधे प्रेजेंट वैल्यू दे दे, लेकिन अब आप क्या करेंगे, अब आप यहां पे ट्रिक लगाएंगे। आप एक ऐसी टाइमलाइन बना लेंगे और टाइमलाइन पर आपने यहां पर कैश फ्लो लिख लिए। सर क्या एग्जाम में, एग्जाम में नहीं, एग्जाम में दिमाग में बनेगी ये टाइमलाइन, राइट। तो दिमाग में बन गई टाइमलाइन। पहला पेमेंट कहां से शुरू हो रहा है? Third year, third, fourth, fifth, sixth है payment. And what do we have to calculate? We have to calculate present value here, ठीक है। सीधे यहां की प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करने का कोई ऑप्शन इस कैलकुलेटर में नहीं है, ठीक है। आप मन ही मन मान लेंगे कि आप यहां पर खड़े हुए ही नहीं हैं, आप दौड़ लगाकर कहां पहुंच गए? यहां पहुंच गए आप दौड़ लगाकर। और भूल जाओ अपना अतीत, अपना पास्ट आप भूल जाओ।
और जब आप, आप दृष्टि डालोगे इन सारे पेमेंट में तो अब ये डेफर्ड एन्युटी नजर आ रही है, एकदम ऑर्डिनरी एन्युटी नजर आ रहा है, ऑर्डिनरी एन्युटी, राइट। यानी भूल जाओ कि ये सेकेंड ईयर है, मान लो कि यही तो आपका जीरोथ ईयर है, तो अब तो ये ऑर्डिनरी एन्युटी है। हाँ, अब आप अपने फाइनेंशियल कैलकुलेटर को उठाएं दोस्तों, और कैलकुलेटर को उठाते वक्त वो जरूर कर लेना यार सेकंड और फ्यूचर वैल्यू, यानी second clear time value of money, है ना, उसकी मेरी कोई गारंटी नहीं। हाँ, एन इज इक्वल टू कितना सेट कर देंगे, 4, क्योंकि नंबर ऑफ पेमेंट्स कितने हैं, 4। आई बाय वाई कितना सेट कर देंगे, 9, मतलब 9 लिखकर आई बाय वाई प्रेस कर देंगे। पीएमटी कितना सेट कर देंगे, पेमेंट 100, ठीक है।
Three
पेमेंट में अभी 400 किसने बोला? पेमेंट जब लिखते हैं ना तो सारे पेमेंट हम इकट्ठे नहीं करते हैं, कैलकुलेटर इतना समझदार है कि आप पीएमटी में 100 है तो समझ जाता हर बार का पेमेंट 100 है, ठीक है। तो आप इकट्ठा मत करने लगना, वो कैलकुलेटर करेगा, राइट। पीएमटी कितना आ गया, 100, है ना। अब फ्यूचर वैल्यू तो कुछ अलग से है ही नहीं। What do we have to compute? We have to compute present value. दोस्तों आंसर बताइए कितना आ रहा है,
three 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 point nine
323.97, is that clear? Okay. क्या ये जो प्रेजेंट वैल्यू आई है ये जीरोथ ईयर की आई है या अभी जिस टाइमलाइन पर हम काम कर रहे हैं उसमें सेकेंड ईयर की आई है या थर्ड ईयर की आई है?
second year
सेकेंड ईयर। सेकेंड ईयर क्यों बोला? अपना पहला पेमेंट तो थर्ड ईयर पे हो रहा है। तो जस्ट अब भी मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था कि जब भी प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट होती है तो जहां से पेमेंट शुरू होता है वहां की प्रेजेंट वैल्यू नहीं आती है, वहां से एक पहले की प्रेजेंट वैल्यू आती है। अब अगर ऑर्डिनरी एन्युटी 1 से शुरू हो रही तो एक पहले यानी 0 की प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी। अगर एन्युटी 3 से शुरू हो रही तो प्रेजेंट वैल्यू कहां की आती है, 2 की आती है। ये जो 2 की प्रेजेंट वैल्यू है उसे हमें कहां पर लाना है, 0 पर, तभी तो निकलेगी प्रेजेंट वैल्यू टुडे। इसको यहां लाने के दो तरीके, ये तो आपकी स्क्रीन पर है ही सही अभी, या तो आप इसको डिवाइड बाय 1.09 कर दो, डिवाइड बाय 1.09 कर दो, इक्वल कर दो, तो ये एक साल और पीछे खिसक जाएगी प्रेजेंट वैल्यू। फिर से डिवाइड का बटन दबाकर 1.09 कर लो और इक्वल टू कर दो, फिर से पीछे खिसक जाएगी प्रेजेंट वैल्यू। मजा नहीं आया बाकी, है ना, आंसर आ जाएगा। ओके, अगर मजे लाने हो आपको तो वापस से time value of money function use करने पड़ेंगे। ये जो अमाउंट है ना, इस वेरी गुड यार, कितनी सही बात बोली, दिल जीत लिया।
इसको फ्यूचर
फ्यूचर वैल्यू पे डाल दो, मतलब ये स्क्रीन पर है आपके नंबर, आप फ्यूचर वैल्यू का बटन प्रेस कर दो, ये अमाउंट कहां चला गया, फ्यूचर वैल्यू, है ना। प्लीज प्लीज अभी गलती से भी कंप्यूट और प्रेजेंट वैल्यू मत क्लिक कर देना, नहीं तो वो पेमेंट वेमेंट सब ले लेगा। एन भी चेंज करना पड़ेगा और पीएमटी भी जीरो करना पड़ेगा, है ना। तो आप एक काम कीजिए, जीरो लिखकर पीएमटी का बटन प्रेस कर दीजिए, तो पेमेंट जीरो सेट कर दिया। आई बाय वाई तो अपना वही है, और 2 लिखकर एन सेट कर दीजिए क्योंकि हमें 2 साल की प्रेजेंट वैल्यू करनी है। अब आप कंप्यूट प्रेजेंट वैल्यू कर ले, गेट द सेम आंसर, ठीक है, आ गया सेम आंसर, है ना। ओके, तो इस तरीके से दोस्तों हम फाइनेंशियल कैलकुलेटर को चलाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ठीक है, अब दोस्तों इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देख लेते हैं कि इसका आखिर प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है, जो हम एन्युटी की प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं। सपोज करो कि एक बॉन्ड है जो हमें कुछ इस तरीके के कैश फ्लोज दे रहा है और हमें देखना है कि वो जो भी कैश फ्लोज बॉन्ड हमें फ्यूचर में दे रहा है उसकी आज की कीमत आखिर क्या है। तो एक बॉन्ड है जो कि आपको कूपन इंटरेस्ट पेमेंट करेगा, कितने यूरोज का? 70 यूरोज का, right, at the end of each year. और ये ध्यान से पढ़ना है, एट द बिगिनिंग वर्ड लिखा है या एट द एंड, क्योंकि एट द बिगिनिंग लिखा है तो एन्युटी ड्यू के, के में, में चला जाएगा और उतने में आंसर चेंज हो जाएंगे, right. So at the end of each year and will also pay its face value, साथ ही साथ वो फेस वैल्यू भी पे करेगा, कितने? 1000 यूरोज पर कब पे करेगा? Sixth year. अप्रोप्रिएट डिस्काउंटिंग रेट कितना है? 8%। And we have to calculate the present value of the bonds promised cash flows. दोस्तों ये कैश फ्लो पैटर्न यहां पर आपको नजर आ रहा है और डिस्काउंटिंग रेट कितनी है? 8%। ठीक है, चलिए हमें कैलकुलेट करना है इसकी प्रेजेंट वैल्यू। अब इसकी प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, एक बार में होगी या दो बार में? एक ही बार में हो जाएगी, वन शॉट। ठीक है, ये जो 70 70 70 इसको कहां डालेंगे? पीएमटी में, पेमेंट में। ठीक है, चलिए तो आप एक काम कीजिए, आपने वो कर लिया ना clear time value of money, second करके क्लियर टीवीएम, ओके। अब आप पीएमटी की जगह कितना डाल देंगे? 70, यानी 70 लिखकर पीएमटी का बटन प्रेस कर दिया। ठीक है, क्या सिर्फ 70 ही है, 1000 भी है? 1000, 1000 कहाँ डालेंगे? फ्यूचर वैल्यू में, तो 1000 लिखकर फ्यूचर वैल्यू का बटन प्रेस कर देंगे। ठीक है, n is equal to कितना सेट कर देंगे? 6। ऐसा करने से वो दो चीजें समझ गया कि ये जो पेमेंट है ये 6 बार हो रहे हैं और वो जो फ्यूचर में वैल्यू मिल रही है वो सिक्स ईयर के एंड में मिल रही है। ठीक है, n is equal to 6 set कर दिया। आई बाय वाई कितना सेट कर देंगे? 8% है ना, डिस्काउंटिंग रेट इज 8%, वो 7% तो ब्याज जो हमने ले लिया, तो आई बाय वाई आपने 8 सेट कर दिया। कंप्यूट क्या कर लेंगे? प्रेजेंट वैल्यू। दोस्तों आंसर बताएंगे
Nine five three point
953.77, इज दैट क्लियर? ठीक है, तो दोस्तों ये आता है हमारा आंसर और इस तरीके से हम फाइनेंशियल कैलकुलेटर को यूज करते हैं। ये अभी हमने देखा ऑर्डिनरी एन्युटी के लिए। Now we are going to have a look at annuity due. ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग नाम रखा है दुनिया वालों ने, एन्युटी ड्यू। तो ड्यू सुन के नॉर्मली क्या लगता है, ड्यू मतलब बाद में होगा, but it is due immediately. Here due means due immediately, यानी इधर आपने इंश्योरेंस करवाया, इधर आपको चेक कट करके देना पड़ेगा। तो अब हम यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं how to calculate future value of an annuity due. अब ये वाला कैलकुलेशन थोड़ा सा ट्रिकी है, इसमें हमें कैलकुलेटर की सेटिंग भी चेंज करने का ऑप्शन रहता है कि सेटिंग चेंज कर लो तो वन शॉट आंसर आ जाएगा, बट सेटिंग चेंज करनी पड़ती है। दूसरा है कि सेटिंग चेंज मत करो, अपनी थॉट प्रोसेस चेंज कर लो। मैं पहले आपको दोनों बताऊंगा, फिर रिकमेंड कर दूंगा कि एग्जाम में क्या करना है। ओके, तो उसके लिए हमें एक एग्जाम्पल लेना पड़ेगा। सपोज करें कि हमें $200 पर ईयर मिल रहे हैं, पर वो कब मिल रहे हैं गौर फरमाइए, At the beginning of each of the next how many years? 3 years, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 10%, ठीक है। अब इसको पहले इमेजिन करके देखते हैं टाइमलाइन पर ये दिखता कैसे है। दोस्तों what is the future value, हमसे क्या पूछी जा रही future value of an annuity that pays 200, यानी 200 डॉलर हमें मिल रहे हैं, बट 200 डॉलर जो फर्स्ट ईयर के 200 डॉलर है वो फर्स्ट के एंड में नहीं मिल रहे हैं, वो फर्स्ट के बिगिनिंग में मिल जा रहे हैं। सिमिलरली जो सेकंड ईयर की 200 डॉलर है वो सेकंड के बिगिनिंग में मिल रहे हैं, जिसको लिखते हैं हम फर्स्ट के एंड पर है, सेम ही बात होती। और जो थर्ड ईयर के 200 डॉलर्स है वो हमें थर्ड ईयर के बिगिनिंग में मिल रहे हैं, जिसको लिखते हैं हम कहां पर हैं, यहां पर, राइट। इस तरीके से हम इसको इमेजिन कर सकते हैं। And what do we have to do, we have to calculate future value, ठीक है। इस फ्यूचर वैल्यू को कैलकुलेट करने के दो तरीके हैं। एक यही कि आप कैलकुलेटर की सेटिंग चेंज कर दो। मैं पहले सेटिंग चेंज करने वाला आपको समझा देता हूँ, ठीक है। मैं कैलकुलेटर ओपन नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ उसका फोटो ओपन कर रहा हूँ। मैं कैलकुलेटर चला भी सकता हूँ, लेकिन मुझे लग रहा है फोटो वाला तरीका ज्यादा कन्वीनियंट लग रहा है आपको। ओके, हाँ जी, तो पहले तो सेकंड का बटन प्रेस करके क्लियर टीवीएम कर देंगे, है ना। बाय डिफॉल्ट जो अपना कैलकुलेटर होता है ना, वो ये मान के चलता है कि जो भी आप एन्युइटी का डेटा सप्लाई करोगे वो मैं मानूंगा कि एंड पर मिल रही है, ऐसा कैलकुलेटर मानता है। बट हमें अब कैलकुलेटर को बोलना है, हे कैलकुलेटर, अब जो तू सोच रहा है वो गलत है, हमारी एन्युइटी हमें कब मिल रही है, बिगिनिंग में मिल रही है। कैलकुलेटर बोलता है ठीक है, ऐसा मुझे बता देना, ऐसी बात हो तो। ओके दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर एक वर्ड लिखा है बीजीएन, मतलब क्या होता है इसका, बिगिनिंग, राइट। तो अब हमें इसको बिगिनिंग पर सेट करना है, ठीक है। तो बिगिनिंग पर सेट करने की दोस्तों यहाँ पर आपको प्रोसेस दे रखी है कि किस तरीके से हम यहाँ पर बिगिनिंग पर सेट करेंगे। To solve this problem put your calculator in the beginning mode. Second का बटन प्रेस करेंगे और बीजीएन का बटन प्रेस कर देंगे, लेकिन ऐसा करने से वो सेट नहीं हो जाता है। हाँ, सेकंड का बटन प्रेस करके जब आप ये बटन प्रेस करते हो ना, तो वो आपको एंड शो कर रहा है, मतलब वो बता रहा है अभी मैं किस पर हूं, एंड पर हूं। हमने कहा नहीं नहीं, अब तुझे हमें सेट करना है किस पर, बिगिनिंग पर। तो अब आप वापस से सेकंड का बटन प्रेस करेंगे और ये एंटर का बटन प्रेस करेंगे तो सेटिंग मोड पे चल जाएगा वो, है ना। तो अब आपने सेकंड का बटन प्रेस करा और एंटर प्रेस करा, अब क्या आ रहा है, बिगिनिंग, ठीक है। तो आपने अब उसको किस पर सेट कर दिया, बिगिनिंग पर। पर अभी आप सेटिंग मोड पर हो, सेटिंग मोड से हमें बाहर आना है, तो क्विट करना है हमें, यानी हम सेकंड प्रेस करके क्या कर देंगे, क्विट कर देंगे। Is that clear? ठीक है, ओके। अब आप देखेंगे कि आपके कैलकुलेटर में यहां पर उसने बिगिनिंग लिखा हुआ है, यानी कैलकुलेटर आगाह कर देता है। बाय चांस आपने इस क्वेश्चन में बिगिनिंग करा और बाकी वाले में आपकी यही सेटिंग रह गई, तो ध्यान रहे वो बीजीएन लिखकर देता है। लेकिन हाँ, for right now the fact is कि अभी हमारा कैलकुलेटर बिगिनिंग एन्युइटी मोड पर बिल्कुल सेट है। हो गया, अब तो क्वेश्चन सॉल्व, अब तो क्वेश्चन ही सॉल्व हो गया, जैसे करते हैं वैसे करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर हम 200 सेट कर देंगे पीएमटी, तो आप 200 सेट कर दीजिए पीएमटी। फिर n is equal to कितना सेट कर देंगे, 3, और I bye Y यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना सेट कर देंगे, 10। और अब आप कंप्यूट क्या कर लेंगे, Future value, future value compute कर लेंगे हम फ्यूचर वैल्यू, राइट। अब कैलकुलेटर इतना समझदार है कि जो आपने तीन साल बोले ना, कैलकुलेटर ने मान लिया कि वो पेमेंट उन थ्री इयर्स के एंड पर नहीं मिल रहे, मुझे कब मिल रहे उन थ्री इयर्स के बिगनिंग पे, और मैं आपको फ्यूचर वैल्यू लाकर दे दूंगा at the end of third year, ठीक है। और ये आ गया आपका आंसर 728.20। Is that clear? Okay. ये वाला तरीका यूजुअली रिकमेंड नहीं करते क्योंकि इसमें सेटिंग चेंज करनी पड़ती है। बिना सेटिंग चेंज करे उसी काम को कैसे करना वो मैं आपको सिखाता हूं। तरीका आपको पसंद आएगा तो आप वही वाला तरीका फिर अपना लेना, नहीं पसंद आए तो आप बिगिनिंग से करेंगे, ठीक है।
क्लियर करूँगा सेकंड और तो ये B N G B G M भी हट जाएंगे।
हाँ, नहीं कुछ भी नहीं होगा, बीजीएन तो रहेगा ही रहेगा।
अच्छा वो सेटिंग
वो सेटिंग में गया है बीजीएन तो अब आप कुछ भी कर लो, ऑन ऑफ कर लोगे तो भी बीजीएन रहेगा। अब मैं क्यों उस तरीके को रिकमेंड नहीं करता हूं मैं पहले बता दूं, क्योंकि 90% तो आपको एंड पर ही काम करना है, 10 में से 9 क्वेश्चन एंड वाले आएंगे। तो एक के लिए सेटिंग चेंज करने की बजाय अपनी थॉट प्रोसेस चेंज करना ज्यादा फायदे का सौदा है। तो पहले मैं आपको बताता हूं कि हम थॉट प्रोसेस कैसे चेंज करेंगे अपने आप की, और फिर मैं बताता हूं कैलकुलेशन, ठीक है।
वापस बी
तो अपन एक काम करें, पहले कैलकुलेटर की सेटिंग एंड पर ले आए, कैसे करना वो समझें।
सेकंड बी जी एम
सेकंड का बटन प्रेस करें और बीजीएन प्रेस कर दीजिए। अब आपको यहां पर बीजीएन लिखा हुआ नजर आ रहा होगा जो बता रहा है अभी मैं बिगिनिंग पर हूं। हम बोलेंगे नहीं तुझे बिगिनिंग पर नहीं रहना, हम तुझे सेट कर रहे हैं एंड पर। तो सेट करने के लिए आपको सेकंड का बटन प्रेस करके सेट पर जाना है, तो वो एंड पर चला गया। अब आप क्विट कर लेंगे यानी सेकंड और क्विट यानी कि एंड कर हो गया, ठीक है। चलिए अब वो नॉर्मल आ गया, वहां से बीजीएन हट गया, मतलब नॉर्मल है, और अब हमेशा के लिए हम उसको नॉर्मल पर ही रहने देंगे। अब ये कलाकारी अगली बार नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब जब हमें इसको रखना ही एंड वाले मोड पर है तो कैसे सॉल्व करें? तो आप मुझे बताइए कि ये जो 200, 200 और 200 के पेमेंट आपको मिल रहे हैं वो उन रिस्पेक्टिव ईयर के एंड पर मिल रहे हैं या रिस्पेक्टिव ईयर के बिगिनिंग पर मिल रहे हैं? बिगिनिंग पर, राइट। तो ये है हमारा इमेजिनेशन वर्सेस हम देखते हैं कि रियलिटी क्या है। रियलिटी ये है कि वो जो 200, 200, 200 के पेमेंट मिल रहे हैं वो एंड पर नहीं मिल रहे हैं, वो 200, 200 के पेमेंट कब मिल रहे हैं? बिगिनिंग पर मिल रहे हैं। That's the reality. लेकिन हम क्या करेंगे, पहले कैलकुलेटर से गलत सॉल्व करवा लेंगे, फिर उसको सही कर देंगे। इतना सिंपल। चलिए क्या कैलकुलेट करना है हमें? Future value. तो अब आप आ गए अपने कैलकुलेटर पर, आपने clear time value of money कर लिया, वो आपको हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं रखा तो गलत आ जाएंगे आंसर और पता भी नहीं चलेगा क्या गलत हो गया। हम सबसे पहले ना इसकी फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, यानी एंड वालों की ही फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे और जैसे करते हैं वैसे करेंगे। तो कैसे करते हैं, आप पीएमटी कितना सेट कर देंगे 200, एन कितना सेट कर देंगे 3, आई बाय वाई कितना है क्वेश्चन में, 9 था या 10 था, 10, ठीक है, कर लिया। और अब आप कंप्यूट कर लेंगे फ्यूचर वैल्यू, कितनी आ गई फ्यूचर वैल्यू, सिक्स सिक्स टू और कुछ आ रहा है आंसर, ठीक है, ओके। पर असली क्वेश्चन ये है या असली क्वेश्चन ये है? असली क्वेश्चन तो ये है, ठीक है। अब देखना क्या हुआ है, आपको चाहिए क्या था और आपको मिल क्या गया वो देखना। आपको चाहिए था कि मुझे इन सारे 200 की फ्यूचर वैल्यू कहां मिले, यहां पर आपको जो मिला है वो ये मिला है कि इन 200 की फ्यूचर वैल्यू यहां मिली। तो मैं एक काम करता हूं ना, इसको एज इट इज उठाकर यहां रख देता हूं, तो जो आपका असली क्वेश्चन है उसका आंसर आपको मिला, या आंसर ये चाहिए था और मिला ये है? ये चाहिए था मिला ये, जो चाहिए था वहां तक कैसे पहुंचेंगे? इसी अमाउंट को एक बार और कंपाउंड कर दो, इसमें एक बार और ब्याज जोड़ देना, 662 में मल्टीप्लाइड बाय 1.10 कर लो, you will get the answer. यानी सिंपल सा ट्रिक है कि इतनी सेटिंग करें कि पहले उसको बिगिनिंग में डालें, फिर उसको वापस से बिगिनिंग से रोल बैक करें, उसके बजाय आप तो उसको एज एन ऑर्डिनरी एन्युटी मानकर सॉल्व कर लो और बाद में अच्छा अच्छा बिगिनिंग हो, चलो तो इंटू 1.10 और कर देते हैं, ये आ गया आंसर। इज दैट क्लियर? ठीक है, सिंपल यार, क्या हो रहा है कि क्या हो रहा है ना कि यहाँ पर वो सब है, वो सब कहां पर है, एंड में है, है ना। आपने एंड से आंसर निकाला, जबकि आंसर कौन से चाहिए थे, बिगिनिंग के। तो हर एंड के अमाउंट की बजाय आपको हर अमाउंट कहां चाहिए, बिगिनिंग में। तो हर एक एक अमाउंट आपको कम ब्याज देगा या हर एक एक अमाउंट ज्यादा ब्याज देगा? ज्यादा ब्याज देगा, क्योंकि असली में तो अमाउंट बिगिनिंग में। तो आप क्या करो, उन एंड वाले अमाउंट की फ्यूचर वैल्यू निकाल लो और एक बार का ब्याज और अपनी तरफ से जोड़ दो, तो वो बिगिनिंग वाले अमाउंट की फ्यूचर वैल्यू निकाल कर दे देगा। और बिगिनिंग वालों की हमेशा फ्यूचर वैल्यू ज्यादा आएगी, क्योंकि वो जल्दी मिल गए तो उसकी फ्यूचर वैल्यू ज्यादा आएगी, तो आप फ्यूचर वैल्यू बढ़ा दोगे, इंटू कितना कर दोगे, 1.1। तो मुझे ये तरीका ज्यादा कूल लगता है बजाय कि बिगिनिंग पे सेटिंग करो और फिर क्विट करो, फिर से उसको एंड पर करो फिर क्विट करो, उसकी वजह नॉर्मल कर लो और into 1.1, right? So now to conclude, what is the difference between ending annuity and beginning annuity? Value of ending annuity multiplied by 1.1 यानी 1 plus 1 by y is equal to value of beginning annuity. Is that clear? तो इतना सिंपल तरीका है, इसलिए हम कभी भी उस सेटिंग को चेंज ही नहीं करेंगे। ये मैंने आपको क्या सिखाया, how to calculate future value of an, of an annuity due. अब मैं आपको क्या सिखाऊंगा, present value of an annuity due. यानी कि एन्युटी दिखेगी तो ऐसी, क्योंकि वो एन्युटी ड्यू है, यानी पहले बार का अमाउंट फर्स्ट ईयर के बिगिनिंग में मिल जाएगा, ना जीरो पर ही मिल जाएगा। बट बस डिफरेंस इतना है कि अब हमें इन सब की फ्यूचर वैल्यू नहीं निकालनी, हमें इनकी प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, ठीक है।
वो तो नॉर्मल
प्रेजेंट वैल्यू कहां आती है?
एंड में आती तो अपन
प्रेजेंट वैल्यू जीरो ईयर में ही निकलती है ऐसा नहीं, इसलिए मैंने आपको करेक्ट भी करा था। प्रेजेंट वैल्यू ये, ये मत सोचना कि हमेशा जीरो की निकलती, जहां से पेमेंट शुरू होते हैं ना उसके एक पहले की प्रेजेंट वैल्यू निकाल कर देता है कैलकुलेटर। अगर आप उसको नहीं बताओगे कि ये बिगिनिंग के, तो वो जहां से पेमेंट शुरू उसके एक पहले की हमें लाकर दे देगा। समझते दोस्तों सारी चीजें? हम्म, तो इसका सबसे पहले हम एक टाइमलाइन बना लेते हैं। ये रहा वो क्वेश्चन, ये रहे वो ही सारे 200, 200, 200 के पेमेंट्स, और हमें जो प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करनी वो कहां कैलकुलेट करनी, जीरो ईयर में। हमें कहां कैलकुलेट करनी, जीरो ईयर। कभी भी हम माइनस वन में नहीं करते, क्योंकि मैं खड़ा ही यहां पर हूं तो मुझे आज की वैल्यू चाहिए। बस ये हो रहा है कि ये पेमेंट सारे बिगिनिंग में मिल रहे हैं और मुझे आज की वैल्यू चाहिए, राइट। देखो एक आखिरी हथियार हमारे पास ये, बाय चांस अगर आप कॉन्सेप्चुअली लड़खड़ा गए एग्जाम में तो लड़खड़ाना मत, आप इन तीनों अमाउंट को सेपरेट मान लेना और बोलना है 200 तू तो प्रेजेंट में ही है, हे 200 चल तुझे एक बार डिस्काउंट करते हैं, हे 200 चल तुझे दो बार डिस्काउंट करते हैं, और ये आ गया आंसर, राइट। बट हम चाहते हैं कि हम एन्युटी का फंक्शन यूज करें। अगेन अपने पास दो तरीके हैं, या तो आप उसको बिगिनिंग मोड पे सेट कर सकते हो, आपका आंसर सीधे यही निकलेगा। चलो एक बार और कर लेते हैं बिगिनिंग मोड पे सेट करके। हाँ जी, तो सेकेंड बीजीएन, अब बिगिनिंग पर हमें सेट करना है तो सेकेंड सेट, और अब हमें सेटिंग से बाहर निकलना है तो सेकंड और क्विट। आ गया बीजीएन लिखा हुआ, कैलकुलेटर अब बिगिनिंग मोड के लिए तैयार है। हाँ जी, तो एन कितना सेट कर देंगे, 3, आई बाय वाई कितना सेट कर देंगे, 10, और क्या पेमेंट 200 हम सेट कर देंगे पेमेंट, और कंप्यूट क्या कर लोगे, प्रेजेंट वैल्यू। तो ये कैलकुलेटर अब इतना समझदार है कि तीन बार के अमाउंट को शुरुआत में मान लेगा और आपको प्रेजेंट वैल्यू ये लाकर दे देगा 547.11। ये आ गया आंसर, यस। लेकिन ऐसा करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, इतनी सेटिंग करने की बजाय तो मैं अभी आपको एक शॉर्ट ट्रिक बता दूंगा, उससे ही हो जाएगा। तो पहले तो अपन वापस से इसको नॉर्मल पर ले आए, सेकेंड बीजीएन, सेकेंड सेट, तो ऐसा करने से वो एंड पर सेट हो गया। और अब सेटिंग को क्विट करने के लिए सेकंड और क्विट आ गए, नॉर्मल कैलकुलेटर बन गया है, ओके। अब देखना क्या होगा, क्योंकि अब आप इसे नॉर्मल बना चुके हो तो देखना कैलकुलेटर को जब आप डेटा सप्लाई करोगे तो वो मन में क्या सोचेगा, वो ये सोचेगा कि मेरा मालिक क्या कर रहा है, मुझे बोल रहा है 200 200 200, क्योंकि जब आप पीएमटी कितना लिखोगे 200, तो वो क्या सोचेगा, मेरा मालिक मुझे क्या बोल रहा है कि 200 का पेमेंट है हर साल के एंड में, और n is equal to कितना कर दोगे 3, तो ऐसा इमेजिन कर लेगा वो। और जैसे ही आपने i by y is equal to कितना बताया 10, और आपने क्या प्रेस कर दिया कंप्यूट प्रेजेंट वैल्यू, तो मुझे बताइए वो कैलकुलेटर क्या करेगा, वो इन सारे 200 की आपको यहां की प्रेजेंट वैल्यू लाकर दे देगा। ट्रू और फॉल्स, पहले तो इतना बताइए कि वो यहां की प्रेजेंट वैल्यू लाकर दे देगा, सही या गलत?
सही, क्योंकि ये तो आपने जब करा ही नहीं तो वो मान लेगा कि पहला पेमेंट फर्स्ट के एंड में, दूसरा पेमेंट यहाँ पर, थर्ड पेमेंट यहाँ पर है। और हमेशा present value of an annuity जहाँ पहला पेमेंट होता है वहाँ की नहीं निकलती, उससे एक पीरियड पहले की निकलती, तो वो यहाँ की आपको वैल्यू लाकर दे देगा। दोस्तों ये हकीकत नहीं है, ये अफसाना है। हकीकत पता है क्या है? हकीकत ये है कि ये 200 200 हमें वहाँ नहीं मिल रही, ये 200 200 हमें कहाँ मिल रहे हैं? यहाँ मिल रहे हैं। और अब आपने कैलकुलेटर की आँखों में धूल झोंकी और उसने आपको प्रेजेंट वैल्यू बताई है, तो ये जो प्रेजेंट वैल्यू आई है जीरो ईयर की है या माइनस वन ईयर की आई है, आपको क्या करना पड़ेगा, इसे जीरो पर लाने के लिए इसे इंटू वन पॉइंट वन जीरो करना पड़ेगा। You will get the same answer 547.11। तो मैं सारी चीजों को कंक्लूड करूँ, ज्यादा दिमाग मत लगाना। ऑर्डिनरी एन्युटी तो अपने आप ही वो तो सही आएगा, ड्यू हो तो भी ऑर्डिनरी जैसा मन में मान के सॉल्व कर देना और फिर भगवान का नाम लेना और इंटू वन पॉइंट, वेरी गुड, कितनी सही बात बोली। फिर चाहे फ्यूचर निकालना हो चाहे प्रेजेंट, इंटू 1.1 करना, दैट्स इट। हाँ 10% हो तो ऑब्वियसली, 8% हो तो इंटू 1.0, मतलब सिंपल यार। ड्यू हो तो कुछ नहीं करना है, नॉर्मल सॉल्व करना है और बाद में into one plus I by Y और कर देना है। फिर चाहे प्रेजेंट वैल्यू निकालनी हो तो भी, चाहे फ्यूचर वैल्यू निकालनी हो तो भी। इज दैट क्लियर? ठीक है, ओके। तो इसलिए ऐसा कहते हैं कि वो सेटिंग चेंज करने की जरूरत नहीं, जब इतना सिंपल सा थंब रूल है तो फिर यही कर लो ना एग्जाम में, ठीक है। चलिए दोस्तों, ये हमने समझा किसके बारे में, एन्युटी के बारे में। एक और हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं, that's related to what, perpetuity. क्या आपने कभी सुना है परपेचुइटी के बारे में? ओके दोस्तों, ये जो परपेचुइटी शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, परपेचुअल प्लस एन्युटी। एन्युटी यानी एक ऐसा सीरीज ऑफ कैश फ्लोज, गौर फरमाइएगा, एन्युटी यानी एक ऐसा सीरीज ऑफ कैश फ्लोज जो हर बार हमें इक्वल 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 मिल रहा है और हर दो पेमेंट के बीच में जो टाइम गैप है वो भी इक्वल है। ये होती है annuity. But annuity by default कुछ लिमिटेड ईयर्स के लिए होती है, भाई 5 इयर्स के लिए होती है, 10 इयर्स के लिए होती है, 15 इयर्स के लिए होती है, 20 इयर्स के लिए होती है, एंड सो ऑन। लेकिन अगर कोई सी ऐसी एन्युटी है जो बस मिल रही है, मिल रही है और अनंत काल तक, परपेचुअल समय तक, इनडेफिनिट टाइम तक, इनफाइनाइट पीरियड तक बस वो पेमेंट हमें मिलता ही चला जा रहा है, तो फिर ऐसा सीरीज ऑफ कैश फ्लोज क्या कहलाता है? परपेचुअल एन्युटी, यानी परपेचुइटी। तो परपेचुअल समय तक मिलने वाली annuity is called as perpetuity. अब इसको लेकर सबसे पहला सवाल तो ये आता है कि क्या दुनिया में कभी हकीकत में परपेचुइटीज भी होती है? क्योंकि सर एन्युटीज के तो आपने एग्जांपल दे दिए, लाइफ इंश्योरेंस हुआ, या फिर आपने बताया कि वो हम जो जिम की फीस पे करते हैं वो हुआ, या फिर हमें जो पेंशन मिलती है सपोज करो 10 साल तक 20 साल तक, भाई पेंशन भी कोई इनफाइनाइट ईयर तक थोड़ी ना मिलती है, उनके पास कैलकुलेटेड रहता है कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी इतनी है तो रफली 25 ईयर्स तक जाएगी हमारी पेंशन, राइट। क्या इनडेफिनिट पीरियड तक भी कोई कैश फ्लो मिलता है? ऐसा भी कभी होता है? जैसे सपोज करो कि मैंने आपको प्रॉमिस करा कि मैं आपको हर साल 50,000 रुपीज एज अ गिफ्ट दूँगा, और मैं ये बोलना ही भूल गया कि कब तक दूंगा। मैंने क्या बोला, मैं हर साल आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज गिफ्ट दूंगा एज ए गिफ्ट। तो आप बोल गए हर साल फिफ्टी थाउजेंड, मतलब ये तो एन्युइटी हो गया, equal amount equal time gap. और सर तो बोलना ही भूल गए कि कब तक दूंगा, मतलब सर फिफ्टी थाउजेंड देंगे देंगे देते ही चले जाएंगे। लेकिन एक मिनट, मैं एक इंसान, मैं कब तक आपको दूं? दस साल, बीस साल, तीस साल, राइट? तो दोस्तों परपेचुइटीज कोई भी इंसान कमिट नहीं कर सकता, ना तो इंसान कमिट कर सकता ना इंसान रिसीव कर सकता है। परपेचुइटी कमिट करने के लिए पहले वो व्यक्ति वो होना चाहिए जिसकी जिंदगी कैसी हो, अजर अमर हो। क्या ऐसा कोई है इस दुनिया में जिसकी जिंदगी अजर अमर हो? जी हाँ है। ट्रस्ट, कंपनीज, आर्टिफिशियल पर्सन। आपने कभी कंपनीज एक्ट में पढ़ा होगा कि जो कंपनीज हैं, कंपनीज की एग्जिस्टेंस कैसी रहती? परपेचुअल रहती। कंपनीज की लाइफ क्या होती बताओ? रिलायंस इंडस्ट्रीज की लाइफ कितनी है? टाटा की लाइफ कितनी है? इनडेफिनेट। तो कंपनी हुई या ट्रस्ट हुए, है ना, ट्रस्ट आप समझते हो, राइट, है ना। तो ये जो ट्रस्ट होते हैं या कंपनीज होती है, इनकी लाइफ बाय डिफॉल्ट इनफाइनाइट मानी जाती है, because this are artificial person, so they can commit perpetuity, right. अब इसका एक सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको देता हूं। सपोज करो कि एक व्यक्ति है जो फॉरेन से पढ़ाई लिखाई करके आया और उसने कहा यार इंडिया में मुझे मेरे गांव में बहुत अच्छा स्कूल बनाना है, और वो स्कूल का कंस्ट्रक्शन करवा रहा था, छह आठ महीने हो गए, स्कूल की बिल्डिंग लगभग बनकर तैयार लगने लगी। वहां से तीन बुजुर्ग व्यक्ति गुजर रहे थे। तीन बुजुर्ग व्यक्ति जब गुजर रहे थे, उन्होंने इस भाई साहब ये जो स्कूल का कंस्ट्रक्शन करवा रहे थे, उनको नहीं पता था ये स्कूल का कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, इनको रोककर पूछा भाई साहब ये क्या चल रहा है? तो इसने बताया ये स्कूल का कामकाज चल रहा है, स्कूल बना रहे हैं। अच्छा अच्छा, उन तीन बुजुर्ग व्यक्तियों ने पूछा कौन बनवा रहा है स्कूल? तो उसने बोला मैं ही बनवा रहा हूं, मैं फॉरेन से पढ़कर आया हूं, मुझे लगता है कि मेरे गांव में ज्यादा लोगों को शिक्षा मिलेगी तो और तरक्की होगी। उन्होंने कहा अरे वाह, ये तो बहुत नेक काम है और हमारे इस गांव में तो अभी तक स्कूल के अच्छे स्कूल की कमी थी, इस नेक काम में हम भी हाथ बटाते हैं। और मैं आपको उन तीन में से एक बुजुर्ग व्यक्ति बोल रहा है जिसकी उम्र ही सत्तर साल की है, मैं आपको वादा करता हूं कि मैं हर साल आपके स्कूल में दस हजार रुपए, टेन थाउजेंड रुपीज का डोनेशन दूंगा। ये बोलकर वो तीनों व्यक्ति निकल लिए। इसने बोला यार बात तो इतनी बड़ी करके गए कि मैं आपको हर साल दस हजार रुपए दूंगा, पर ये चलेंगे कितने साल? तो बाद में पता चला ये जो तीन लोग थे ये तीन अकेले नहीं थे, they are trustees of a trust. ये कौन थे? ट्रस्टी थे एक ट्रस्ट के। तो क्या ये अपनी जेब से देंगे, इनका ट्रस्ट देगा? अब दोस्तों सांस में सांस आई कि हाँ अब ये टेन थाउजेंड हमें मिलेंगे मिलेंगे और कब तक मिलेंगे, मिलते ही चले जाएंगे, right. Now the question is कि परपेचुइटी रियल लाइफ में एग्जिस्ट करती है या नहीं करती है? कर सकती है, but they but they need to be committed by a trust and they would be received by school. Again उसकी लाइफ क्या है? इनफाइनाइट। या फिर रिलायंस इंडस्ट्रीज आकर ऐसा वादा कर सकती कि हम हर साल टेन रुपीज का डिविडेंड देंगे देंगे और देते ही चले जाएंगे। Again it's an example of a perpetuity, right. Now the question is, is it possible to calculate present value और future value of a perpetuity? देखो आपने मैंने समझ लिया कि परपेचुइटी होती है, but the next question is, can we calculate the future value और present value of an perpetuity?
क्या हम परपेचुइटी की फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं? यस और नो? यस किसने बोला यार? कैसे करेंगे बताओ?
एक्सपोनेंशियल
कितने साल का निकालोगे एक्सपोनेंशियल?
इनफाइनाइट होता है ना।
इनफाइनाइट के एक्सपोनेंशियल का आंसर क्या आएगा? कुछ रुपए आएगा आंसर, कुछ एक डेफिनेट नंबर आएगा, आंसर ही नहीं निकलेगा। Future value of a perpetuity can not be calculated, the answer is simply infinite.
Present value कहेंगे।
तो हम परपेचुइटी की कभी जिंदगी में ध्यान रखना, परपेचुइटी की फ्यूचर वैल्यू नहीं कैलकुलेट, क्योंकि वो कहां तक जा रही है किसी ने नहीं देखा है, right? Okay, now the second question is कि ये जो परपेचुइटी जो न जाने कहां तक जा रही है, क्या हम उसकी प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं? Yes, it is possible to calculate present value of a perpetuity, right? तो परपेचुइटी की फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट नहीं हो सकती, लेकिन हाँ परपेचुइटी की प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट हो सकती है, राइट? तो परपेचुइटी दोस्तों ऐसी दिखती है, this is zeroth year, this is first year, this is second year, और ये हो गया हमारा कौन सा इनफाइनाइट ईयर। सपोज करें कि वो जो ट्रस्टी है वो हमें प्रॉमिस कर गए हैं कि हम आपको टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड देंगे और देते ही चले जाएंगे, कब तक? इनफाइनाइट ईयर तक। And what do we want to do? We want to calculate the present value of this series of cash flows. हमें इस सीरीज ऑफ कैश फ्लोज की क्या कैलकुलेट करनी? प्रेजेंट वैल्यू, मतलब present value of perpetuity. Okay, अब दोस्तों प्रेजेंट वैल्यू ऑफ परपेचुइटी का एक फॉर्मूला है, इसका कोई फंक्शन नहीं मिलेगा आपको कैलकुलेटर में, क्योंकि फॉर्मूला इतना सिंपल, सिंपल है कि फंक्शन की जरूरत ही नहीं। ये फॉर्मूला क्या है पहले वो सुने। So present value of perpetuity is equal to annuity divided by R, या सिंपल एन्युइटी को हम बोल देते हैं ए, यानी कि amount divided by R, where R simply means your discounting rate, जो हमारे केस में आई बाय वाई होता है। ओके, अब दोस्तों हमारे केस में, हमारे इस एग्जांपल में अमाउंट कितना है? Ten thousand divided by R, discounting rate. Suppose discounting rate is ten percent, तो आप बस टेन थाउजेंड को डिवाइड किससे कर लेंगे? टेन परसेंट से। अब आप इस काम को अपने फाइनेंशियल कैलकुलेटर में नॉर्मल कैलकुलेटर की तरह करेंगे, क्योंकि फाइनेंशियल में इसका कोई फंक्शन नहीं है। तो आप टेन थाउजेंड लिखेंगे और डिवाइड बाय का बटन दबाकर पॉइंट वन जीरो लिखेंगे, है ना। नॉर्मल कैलकुलेटर में दस परसेंट से कैसे डिवाइड करते हैं? डिवाइड का बटन प्रेस करके पॉइंट वन जीरो, कितना आ रहा है आंसर? वन लाख। सो वन लाख आती है इसकी प्रेजेंट वैल्यू। अब मन में दो तीन सवाल आते हैं। सबसे पहला तो ये सवाल आता है कि सर वो इतना बड़ा कैश फ्लो कहां तक जा रहा है, इनफाइनाइट ईयर तक, और उसकी प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करने का फॉर्मूला इतना सा। तो पहली चीज तो ये कि सर आखिर ये फॉर्मूला आया कैसे, पहला सवाल। दूसरा सवाल ये कि सर चलो फॉर्मूला जैसे तैसे भी आया हो, ये जो आंसर आया है मैं कैसे मान लूं भाई ये प्रेजेंट वैल्यू है, मेरे तो अभी तक गले बात नहीं उतर रही कि ये इसकी प्रेजेंट वैल्यू कैसे हो सकती है, राइट। तो दो सवालों के मुझे आपको जवाब देने, एक तो ये फॉर्मूला आया कैसे, और दूसरा आखिर ये चलो फॉर्मूला जैसे तैसे भी आया, ये जो नंबर आया ये मैं कैसे मान लूं कि ये इस सारे सीरीज ऑफ कैश फ्लो की प्रेजेंट वैल्यू। हम्म, तो इन्हीं सारे सवालों के जवाब देने के लिए दोस्तों मैं यहां पर हाजिर हूं। ओके, देखिए इससे पहले कि ये फॉर्मूला कैसे आया, आपको वैसे भी इससे कोई मतलब नहीं, आपको ये रिजल्ट बताओ, रिजल्ट पे मैं भरोसा कैसे करूं, है ना। फॉर्मूला मैं जब सीए की क्लासेस पढ़ाता हूं तो मैं इस फॉर्मूले का डेरिवेशन भी बताता हूं, क्योंकि वहां पर जब टाइम वैल्यू ऑफ मनी के कॉन्सेप्ट लगाते हैं तो फाइनेंशियल कैलकुलेटर नहीं, ऑर्डिनरी यूज होता है। तो वहां पर present value of annuity calculate करने का एक डिफरेंट फॉर्मूला यूज होता है। वहां पर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी इस फॉर्मूला से कैलकुलेट करते हैं, और शायद आपने भी बाय चांस अपनी कॉलेज लाइफ में देखा होगा तो आपने ये वाला फॉर्मूला देखा होगा, one minus one by one plus R raise to the power N upon R, ऐसा कोई फॉर्मूला यूज किया जाता है। ठीक है, ये मैं यहाँ पे जीरो पीरियड को हटा के इधर ले लेता हूं, तो ये वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, है ना। दो मिनट के फॉर्मूले छोड़ो, अपन तो सीधे काम की बात करो कि सर ये वन लाख का आंसर प्रूव कर दो ही सही। तो मैंने आपको ट्रस्ट वाला और वो स्कूल वाला एग्जाम्पल दिया था, वो आपको याद है? हाँ, ट्रस्टीज ने अपने वादे के मुताबिक फर्स्ट ईयर के एंड में दस हजार रुपए इस स्कूल के प्रमोटर व्यक्ति को भेज दिए। वादे के मुताबिक जैसे ही सेकंड ईयर खत्म हुआ वापस से ट्रस्टी ने दस हजार रुपए भेज दिए, और हर साल दस दस ten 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 thousand rupees इस बंदे को आते गए। एक बार इन दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग बनी। स्कूल वाले ने कहा सर कहां आप टेन टेन थाउजेंड हर साल देंगे, आप एक काम कीजिए, बजाय कि आप मुझे टेन टेन थाउजेंड हर बार देवें, उसकी बजाय एक काम कीजिए, आज मुझे एक ऐसी एक मुश्त राशि दे, दे दीजिए, लमसम अमाउंट दे दीजिए कि फिर मैं आपसे कभी टेन थाउजेंड नहीं मांगूंगा, पर वो ऐसा कोई अमाउंट होना चाहिए, वो जो आप लमसम अमाउंट देंगे ना, I don't know कि वो लमसम अमाउंट कितना है, पर ऐसा कुछ लमसम अमाउंट देना मुझे जो कि फ्यूचर में आप अदरवाइज मुझे ten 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 thousand देते उसको रेप्लिकेट करे। बात समझ गए क्या? उन्होंने किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट से कैलकुलेशन करवाया and he came up with a number of one lakh, और ये वन लाख एकदम करेक्ट नंबर है। ट्रस्टीज ने वन लाख रुपीस स्कूल को ट्रांसफर कर दिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है? टेन परसेंट। स्कूल ने हाथों हाथ इस वन लाख रुपीस की बैंक में जाकर एफडी कर दी। कितने परसेंट इंटरेस्ट पर? टेन परसेंट। ये एफडी को स्कूल वाले अब टच भी नहीं करेंगे। वन लाख का टेन परसेंट कितना आ जाएगा? टेन थाउजेंड आ गया। वही काम हो गया जो अदरवाइज ट्रस्टी टेन थाउजेंड देते वो अब एफडी के ब्याज से मिल रहा है। इनफैक्ट सेकंड ईयर में भी ऐसा ही होगा, एफडी का ब्याज फिर से टेन थाउजेंड नहीं मिलेगा जो अदरवाइज वो लोग देते हैं। और ये कब तक चलेगा सिलसिला? जब तक है जान, जब तक है जहान, ये चलता ही जाएगा। और कब तक चलेगा? इनफाइनाइट ईयर्स तक। तो ये एक लाख रुपए वो अमाउंट है जिसमें वो शक्ति है जो कि आपके वन लाख फ्यूचर के वन लाख रुपीस को रेप्लिकेट कर दे। तो उस वन लाख रुपीस को रेप्लिकेट यही कर सकता है कौन? वन लाख। तो बजाय कि वो आपको फ्यूचर में ten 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 thousand दे, उसकी बजाय वो आज आपको कितने दे देंगे? वन लाख। पर आप में से कोई अभी एक सवाल पूछेगा कि सर फिर तो ये वाला फिर तो ये वाला ज्यादा अच्छा है क्योंकि इसमें एक लाख भी अपने नहीं, उधर से तो ट्रस्टी बस ten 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 thousand दे रहे थे, इधर से तो सर डबल फायदा है, इधर तो टेन टेन थाउजेंड तो मिल ही रहे हैं और वो वन लाख भी तो अपने ही है। आपने बचपन में कहानी सुनी होगी, सोने का अंडा देने वाली मुर्गी, ये वही है। जिस दिन आपने खबरदार जो एक लाख रुपए निकालने की कोशिश की, वो टेन थाउजेंड रुपीज आपके गए। तो अगर आप चाहते हो नहीं मैंने इनफाइनाइट ईयर तक टेन थाउजेंड मिले, तो आपने वो वन लाख भूल जाने, वो वन लाख आपके हैं ही नहीं। Is that clear? Okay sir, one lakh की जगह आंसर ऐसे नाइनटी नाइन थाउजेंड नहीं आ सकता था, उसमें वो बात नहीं नाइनटी नाइन थाउजेंड में जो वन लाख में। अगर आपने यहां पर नाइनटी नाइन थाउजेंड पर सेटल कर लिया तो आपको जो ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा, पर आपको कितने चाहिए, तो आप कैपिटल में से विड्रॉ करना शुरू कर दोगे। पहले साल तो कितने रुपए निकालोगे ताकि आपका ये इक्वल आ जाए, लेकिन अब आपकी एफडी का अमाउंट कम हो गया तो इंटरेस्ट भी कम होगा, फिर अब सेकंड टाइम में और ज्यादा विड्रॉ करना पड़ेगा और फ्यूचर में एक पॉइंट ऐसा आ जाएगा कि आपकी एफडी का प्रिंसिपल ही खत्म हो जाएगा और वो टेन थाउजेंड आपके आजीवन इनफाइनाइट पीरियड तक नहीं चल पाएंगे। Is that clear? So the true present value is one lakh. इससे ज्यादा की तो जरूरत ही नहीं, वो तो समझाने की जरूरत नहीं, फिर तो ज्यादा ही हो जाएगा। Is that clear? So one lakh is the true present value of perpetuity. वो कैसे निकलती? A by R. By chance अगर आपने ये फॉर्मूला पढ़ रखा है तो मैं इस वाले फॉर्मूले का डेरिवेशन बता सकता हूं। ये है formula present value of an annuity calculate करने का, और अगर एन्यूटी पीरियड फाइव होते तो फाइव लिखते हैं, टेन होते हैं तो टेन लिखते हैं, और अगर इनफाइनाइट होता है तो इनफाइनाइट लिख देंगे। अगर आपने यहां पर एन की वैल्यू इनफाइनाइट लिख दी, मतलब वो एन्यूटी है या परपेचुइटी है? परपेचुइटी। अब जब आप one by one plus R की पावर इनफाइनाइट करोगे तो वो जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा? क्योंकि न्यूमरेटर से भारी डिनोमिनेटर है, और डिनोमिनेटर भारी और आप पावर बढ़ाते जाओगे तो वो number reduce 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 होता जाएगा और it will ultimately become zero. तो ये हो गया zero. One minus zero is one, A into one by R is A by R. तो ये आता है इस फॉर्मूले का डेरिवेशन। तो हमने इसका वो देख लिया, one lakh is the true value and this is the derivation of this formula. Okay दोस्तों, यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रखा है। एक कंपनी है जो कि प्रेफर्ड स्टॉक इशू किए हुए हैं। अच्छा, एक और एग्जाम्पल देता हूँ। इंडिया में जो बैंक्स होती है ना, वो इक्यासी बॉन्ड्स इशू करती है। आपने बाय चांस कभी आप स्टॉक मार्केट से रिलेटेड न्यूज पढ़ते होंगे तो यस बैंक के इक्यासी बॉन्ड्स को राइट ऑफ कर दिया गया था। ये जो इक्यासी बॉन्ड्स होते हैं ना, इनकी लाइफ पता है क्या होती है? परपेचुअल। यानी आप आज बैंक को पैसा दे देते हो और बैंक की जब मर्जी आएगी तब वो रिडीम करेगी। हाँ, पर तब तक वो आपको ब्याज देगी देगी देती चली जाएगी। तो ऐसे परपेचुअल बॉन्ड्स भी होते हैं कि आप तो पैसा दे दो और बस आप जिंदगी भर ब्याज खाओ, दैट्स इट, राइट। हाँ जी, तो इस कंपनी ने प्रेफर्ड स्टॉक इश्यू करें जो कि कितना एनुअल डिविडेंड देते हैं, four point five, beginning next year, जो अगले साल से शुरू होंगे, है ना। यहां पर बिगिनिंग ऑफ द ईयर नहीं, अगले साल से शुरू होंगे, right. And plans to follow this dividend forever, हमेशा। Given an eight percent rate of return, what is the value of preferred stock today? हमें बताना है कि इस प्रेफर्ड स्टॉक का फिर आज आप क्या वैल्यू निकालोगे। तो ये इंस्ट्रूमेंट आपको फोर पॉइंट फाइव डॉलर दे रहा है, हमेशा दे रहा है, और आप कितना रिटर्न मांगते हो? 8%। तो आप क्या करोगे, इनकी डिस्काउंटिंग किससे कर दोगे? 8%, और निकाल लोगे क्या है वैल्यू। वो वैल्यू पर अगर आपने इस स्टॉक को खरीदा तो आपका 8% रिटर्न कमाने का ख्वाब पूरा हो जाएगा। आपको मालूम है ना, जो डिस्काउंटिंग रेट होती है वही, वही कंपाउंडिंग होती है। जिस रेट से आपने डिस्काउंट करके आज वैल्यू निकाली और आप उतने पर खरीदते हो तो आपको फ्यूचर में उतना रिटर्न मिलता है जिससे आपने डिस्काउंटिंग की है, राइट। तो दोस्तों हमें इस 4.5 की परपेचुइटी की प्रेजेंट वैल्यू निकालनी, कोई कैलकुलेटर का कोई फंक्शन यूज नहीं करना है, सीधे 4.5 डिवाइड बाय 0.08 करना है। That's it, you get the answer 56.25, right. Okay दोस्तों, ये था कौन सा concept, present value of perpetuity. अब हम क्या समझ रहे हैं, present value of deferred perpetuity. Deferred perpetuity का मतलब होता है कि वो इमीडिएटली पेमेंट स्टार्ट नहीं होंगे, कुछ डिले होगा और उसके बाद एक बार जो पेमेंट शुरू हो तो फिर वो कभी खत्म नहीं होंगे, राइट। सो एज्यूम करें कि ये जो प्रेफर्ड स्टॉक है it is scheduled to pay its first dividend in 4 years, मतलब आपको पहला डिविडेंड कब मिलेगा? फोर्थ ईयर के एंड में, ठीक है, पहला डिविडेंड कब मिलेगा? फोर्थ ईयर के एंड में। Does not pay any dividend for first three years. Given 8%, we have to calculate present value today. अब आप एक बात ध्यान रखना, यहाँ पर कभी भी टाइम वैल्यू ऑफ मनी में ध्यान रखना, मैं अपने ओरिजिनल ट्रस्टी वाले एग्जांपल पर आ रहा हूँ। ट्रस्टी ने हमें 10,000 दिए थे, पहला पेमेंट कब दिया था? फर्स्ट ईयर के एंड में। नेक्स्ट पेमेंट कब दिया था? सेकेंड ईयर के एंड में। हमारी जो प्रेजेंट वैल्यू निकली थी, गौर फरमाइएगा, हमारी जो प्रेजेंट वैल्यू निकली थी वो यहां निकली थी जहां पहला पेमेंट है, या जो पहला पेमेंट होता है उसके एक पीरियड पहले की प्रेजेंट वैल्यू निकलते हैं, एक पीरियड पहले। मतलब आप तो रट लो कि प्रेजेंट वैल्यू निकालते वक्त बाय डिफॉल्ट जितने भी दुनिया में फॉर्मूले बने हुए हैं वो ऐसे ही बने हुए हैं कि जब पहला पेमेंट शुरू होता है उसके एक पीरियड पहले की प्रेजेंट वैल्यू निकलती है, क्योंकि दुनिया में बेसिक थॉट ये है कि आपको पहला पेमेंट ही फर्स्ट पीरियड के एंड पे मिलेगा और वैल्यू आपको आज की चाहिए। प्रेजेंट वैल्यू के वक्त एक कम, एक पीरियड पहले की प्रेजेंट वैल्यू निकलती है बाय डिफॉल्ट। फ्यूचर वैल्यू में ऐसा नहीं होता है। अगर आपने 5 ईएमआई पे करी तो फिफ्थ के एकदम एंड में आपको आंसर मिल जाएगा। यानी यही सपोज करो 1 2 3 पेमेंट और आपको इसकी फ्यूचर वैल्यू निकालनी तो कोई फोर्थ ईयर की फ्यूचर वैल्यू नहीं निकलेगी, जो आखिरी पेमेंट है वहीं की फ्यूचर वैल्यू निकलती है। तो फ्यूचर वैल्यू आखिरी पेमेंट की निकलती है, प्रेजेंट वैल्यू पहले पेमेंट के एक पहले की निकलती है। दैट्स द डिफॉल्ट रूल, ठीक है, ओके। तो अब दोस्तों यहां पर एक प्रॉब्लम ये हो जाएगी कि जो हमारा, हाँ ये देखो, ये ऐसा कुछ बन रहा है यहाँ पे, first year, second year, third year, fourth year and so on. जो पहला पेमेंट हमें मिल रहा है वो कब मिल रहा है? फोर्थ ईयर में, राइट। तो अब जब पहला पेमेंट कितने डॉलर का मिलेगा? 4.5 डॉलर का, और ये मिलता ही चला जाएगा क्योंकि ये जो सीरीज ऑफ कैश फ्लो है it is forming a perpetuity. तो मैं यहां पर क्या करूंगा, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ परपेचुइटी का फॉर्मूला लगाऊंगा, बट मतलब प्रेजेंट वैल्यू ऑफ परपेचुइटी का फॉर्मूला क्या लगेगा? Amount divided by rate of interest, 4.5 divided by 0.08।
सवाल गहरा ये है कि इससे जो प्रेजेंट वैल्यू मिलेगी वो फोर्थ ईयर के एंड की मिलेगी या थर्ड के एंड की? थर्ड के एंड की, क्योंकि बाय डिफॉल्ट प्रेजेंट वैल्यू पर प्रेजेंट वैल्यू के सारे फॉर्मूले आपको जो पहला पेमेंट है उसके एक पहले का आंसर लाकर देते हैं। पर आपको तो प्रेजेंट वैल्यू कहाँ चाहिए? जीरोथ पर। तो आप इसकी फर्दर कितनी बार डिस्काउंटिंग कर देंगे? तीन बार, क्योंकि थर्ड ईयर पर तो आप हो ही सही। एक बार डिस्काउंटिंग करोगे सेकंड पर आओगे, एक बार डिस्काउंटिंग करोगे वन पर आओगे और एक बार डिस्काउंटिंग करोगे जीरो पर आओगे। कर ले हम इसको सॉल्व, कर लो, कैलकुलेटर में कर लो। तो कैलकुलेटर में सेकंड और clear time value of money, ठीक है, 4.5 लिखा, डिवाइडेड बाय कितना, 0.08। अरे 0.8 मत लिख देना, 0.08 बहुत फर्क होता है, 0.08, ठीक है, है ना, कर लिया। और अब आप इक्वल टू का बटन प्रेस कर दीजिए ना, कितना है बताइए, 56.25। ये 56.25 किस वक्त का है? थर्ड के एंड का है। तो आप इसको कहां डाल दोगे? फ्यूचर वैल्यू, मतलब 56.25 स्क्रीन में आ रहा है ना, रहने दो और फ्यूचर वैल्यू का बटन प्रेस कर दो। फ्यूचर वैल्यू सेट हो गई। कितने साल पीछे खींचना है, पुल बैक करना है, 3 साल, तो एन की वैल्यू कितना सेट कर देंगे, 3। आई बाय वाई कितना सेट कर देंगे, 8। ध्यान रखना इसमें पूरा 8 सेट करना है, इसमें 0.08 मत ही कर देना। आई बाय वाई सेट कर दिया 8। अब क्या कर लेंगे, compute present value and you get the answer 44.65। Is that clear? ठीक है, ये एक्चुअली 0.08 नहीं 1.08 की पावर 3 है ना, ठीक है। चलिए दोस्तों, ये हमने यहाँ पर क्वेश्चंस कर लिए हैं, आ, सारे कॉन्सेप्ट समझ लिए। अब जो इसके क्वेश्चंस है वो आप खुद से कैलकुलेटर पर प्रैक्टिस कर लेना। सिर्फ एक ट्रिकी क्वेश्चन है वो मैं यहाँ पर आपको करवा देता हूँ, जो थोड़ा सा लेवल वाला है, वो एक क्वेश्चन में करवाऊंगा, बाकी आप सेल्फ प्रैक्टिस कर लें। गलती होगी तो आप खुद से उसको देखना कि आखिर मुझसे गलती कैसे हो गई। तो ये सारे क्वेश्चन आपके कैलकुलेटर की प्रैक्टिस के हैं, ठीक है। अ, एक क्वेश्चन जो हमें करना है वो है ये वाला। हम्म, तो इस क्वेश्चन में आप मुझे टाइमलाइन बनाइए। If $1000 is invested कब? Today, and $1000 is invested at the beginning of each of the next 3 years at 12% interest compounded annually, the amount an investor will have at the end of the fourth year will be closest to. एक मिनट में इसकी लैंग्वेज नहीं समझ पा रहा हूं। देखो टाइमलाइन तो कुछ ऐसी बन रही, 0 1 2 3 और 4। हाँ, ये थाउजेंड डॉलर का क्या बोल रहे हैं?
Zero.
If thousand dollar is invested today, यानी थाउजेंड डॉलर का इन्वेस्टमेंट तो इन्होंने एक तो आज ही कर दिया,
एक बार beginning
and thousand dollar is invested at the beginning of each of the next 3 years.
Second year के
बाप रे, करें दोस्तों आप इसे सॉल्व खुद से, देखें कैसे क्या होगा और अपने हिसाब से निकालें आंसर।
जीरो पे नहीं आएगा, वन पे आएगा।
अच्छा आप बोल रहे हो ये थाउजेंड डॉलर जीरो पर नहीं आएगा, 1 पे आएगा।
टुडे पे तो
नहीं नहीं, अब ये तो साफ लिखा है तो इस बात से मैं नहीं मुकर सकता।
Beginning of each of the next three.
ईयर के बिगिनिंग ईयर के बिगिनिंग में टुडे मतलब बिगिनिंग ही मानी जाएगी
हाँ मतलब कैसे करना है करो यार, थोड़ा ये टफ ही है, मतलब ये हाँ थोड़ा लग रहा है ये, बस इसके ऊपर वाले तो आपसे यूं ही हो जाएंगे, ये वाला एक थोड़ा सा ट्रिकी है।
वो भी one thousand one end of the fourth year ना, ठीक है।
इंटरेस्ट 12% है। देखो दोस्तों कैसे होगा, टफ है ये, है ना। ओके, सबसे पहला टफ मतलब इन द सेंस ये कि पहले तो उसकी लैंग्वेज समझनी पड़ेगी, भाई कहना क्या चाह रहे हो भाई। ओके, तो if $1000 is invested today, ये तो डन एंड डस्टेड, हमको समझ में आ गया कि 1000 यहां पर है, and $1000 is invested at the beginning of each of the next 3 years. Now the question is कि नेक्स्ट 3 इयर्स का मतलब क्या? क्या ये, ये और ये है नेक्स्ट 3 इयर्स? अगर ये है नेक्स्ट 3 इयर्स और आप कर रहे हो investment at the beginning of each of the next 3 years, तो, तो $1000 फिर से एक और यहां इन्वेस्ट हो जाएगा, एक यहां हो जाएगा और एक यहां हो जाएगा।
यही है।
वर्सेस कि भाई वर्सेस एक और थॉट है कि भाई पहले साल का तो इन्वेस्टमेंट यहां हो चुका, अब इसके बाद जो नेक्स्ट 3 इयर्स है वो मैं इनको मानूंगा, भाई दिस इज नेक्स्ट ईयर, ये तो करंट ईयर ही है, this is the next year और सेकेंड ईयर का पेमेंट यहां जाएगा 1000 at the beginning of each of the next 3 years. तो ये हुआ नेक्स्ट ईयर, ये हुआ next to next year, next to next year खत्म यहां हो रहा है लेकिन उसका बिगिनिंग यहां पर है, तो एक पेमेंट यहां आएगा और एक पेमेंट यहां आएगा। और मुझसे पूछा जा रहा है end of the fourth year पर क्या वैल्यू होगी। बताइए दोस्तों ये वाला करेक्ट है, इसके पहले जो बताया था वो करेक्ट है, ये ही करेक्ट है। Is that clear? यहां पर नेक्स्ट ईयर्स को क्या मानना पड़ेगा भाई, ये तो करंट ईयर है और इसका तो ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट हो चुका, अब नेक्स्ट ईयर का उसके बिगिनिंग में होगा। यानी अब आपको क्वेश्चन का इंटरप्रिटेशन समझ में आया और ये बात समझ में आई कि अच्छा अच्छा ये कैश फ्लो का पैटर्न ऐसा है। दूसरी चीज ये कि क्वेश्चन मार्क कहां बनाऊं, हमें फ्यूचर वैल्यू कहां की पता करनी है, फोर्थ ईयर के एंड की, यानी क्वेश्चन मार्क ये है। ओके, अब आप एक बात बताइए दोस्तों, ये जो एन्युइटी है ये एन्युइटी ड्यू है या एन्युइटी एट द बिगिनिंग है? दोनों एक ही बात है, है ना। एन्युइटी ड्यू और एन्युइटी बिगिनिंग एक ही बात है, ध्यान रखना। ड्यू का मतलब गलती से एंड मत ले लेना, एन्युइटी ड्यू मतलब एन्युइटी बिगिनिंग होता है, मैंने पहले ही बोला था वो कंफ्यूजिंग टर्म है। हाँ, तो सवाल जो मेरा सही होना चाहिए था वही कि ये ऑर्डिनरी एन्युइटी या एन्युइटी ड्यू है, ये एन्युइटी ड्यू है, राइट। अब एन्युइटी ड्यू की हमें निकालनी है क्या फ्यूचर वैल्यू। ओके, तो कैसे क्या निकालेंगे आप? पीएमटी पेमेंट कितना सेट कर देंगे?
वन थाउजेंड।
1000। एन इक्वल्स टू कितना सेट करेंगे? 4, क्योंकि there are 4 payments, तो you have to write it as 4। फिर आई बाय वाई कितना सेट कर देंगे? 12, है ना। और कंप्यूट क्या करना है? प्रेजेंट वैल्यू या फ्यूचर वैल्यू? फ्यूचर वैल्यू। कितना आ रहा आंसर ये बताइए? 4779, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखना, ये है हकीकत, लेकिन आपने हकीकत कैलकुलेटर को नहीं बताया। तो कैलकुलेटर अभी मालूम है दिमाग में क्या सोच के चल रहा है? कैलकुलेटर सोच के चल रहा है कि मेरे मालिक ने मुझे जो $1000 दिए वो ये वाले दिए, और मैं मालिक को फ्यूचर वैल्यू वो दूंगा जो आखिरी पेमेंट के एकदम अंत में आएगी। तो जो अभी आंसर आया ना वो इसका 4779 आया आंसर। अब एक बात बताना, जब सारे पेमेंट एक एक साल पीछे खिसक जाएंगे तो ये भी तो पीछे खिसक जाएगा। जब सारे ही पेमेंट पीछे खिसकेंगे तो ये भी पीछे खिसकेगा, यानी जो आपका आंसर 4779 आया वो फोर्थ ईयर का नहीं है, वो थर्ड ईयर का आया। सिंपल आप उसमें क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई बाय 1.12, करेक्ट आंसर इज 5353 is the correct answer. या फिर सिंपल सा थंब रूल, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना हो भाई, जो मैंने करा है वो किससे करा है, मैंने एन्युइटी ऑर्डिनरी से करा है, मुझे किसका आंसर चाहिए, ड्यू का, इंटू 1.12, ये आ गया आंसर। इज दैट क्लियर? चलिए दोस्तों, तो ये हमने करा। इसके सारे के सारे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो आप खुद से कर लेना, जरूर से कर लेना, तो इससे आपकी क्या कैलकुलेटर की प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। आज के लिए बस इतना ही।